Hello everyone, welcome to GATE Academy's free crash course. मैं हूं वेणुगोपाल शर्मा और मैं आपको पढ़ाने वाला हूं हीट ट्रांसफर। तो बच्चों, जैसा कि हम लोगों ने जो लाइव सेशन लिया था प्रीवियसली, उसमें मैंने डिस्कस किया आप लोगों के साथ कि Crash Course में क्या-क्या कंटेंट रहने वाले हैं। तो अगर आपने वो लाइव सेशन अटेंड नहीं किया था तो उसका लिंक जो है वो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो आप लोग चाहें, अगर आप जानना चाहें कि क्या-क्या कंटेंट होता है हीट ट्रांसफर का एक फुल कोर्स में और एक Crash Course में क्या-क्या हम पढ़ने वाले हैं, तो आप जाकर के उस लेक्चर को, उस वीडियो, उस लाइव लेक्चर को देख सकते हैं। ठीक है, तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे कंडक्शन हीट ट्रांसफर से। ठीक है, इसमें कंडक्शन के जो पार्ट्स हैं, that is steady state conduction, ठीक है, फिर steady state conduction with heat generation, okay, then unsteady state conduction and fins. ये पूरा कंडक्शन वाले चैप्टर का एक बिग पार्ट होता है जो कि बहुत बड़ा अपने आप में सिलेबस कवर करता है। तो पहले ये देखेंगे, उसके बाद हम लोग कन्वेक्शन में जाएंगे, कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर वगैरह पढ़ेंगे और उसके बाद फिर हम लोग हीट एक्सचेंजर, देन उसके बाद रेडिएशन पढ़ेंगे और उसी के साथ हमारा ये जो हीट ट्रांसफर का Crash Course है वो कवर होगा। तो बहुत जल्दी अराउंड हम लोग 12 टू 15 आवर्स के बीच में हम ट्राई करेंगे कि बहुत अच्छे वे में एक पूरे सब्जेक्ट को हम Crash Course के फॉर्म में कवर कर पाए। ठीक है, तो ये Crash Course है, इस बात का पूरा ध्यान रखिएगा। ठीक है, कि हम लोग को थोड़ा पास, हमारे पास टाइम का लिमिटेशन रहेगा, तो हम लोगों को सारी चीजें एक क्रिस्प वे में, एक शॉर्ट वे में अच्छे से इफेक्टिवली कैसे की जा सकती है वो मैं आप लोगों को सिखाऊंगा। तो आप मेरे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कलीग्स के साथ शेयर कीजिएगा और हमारे GATE ACADEMY के चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के आज का वीडियो लेक्चर। तो बच्चों, अब सबसे पहले देखेंगे हम लोग Modes of Heat Transfer के बारे में कि कितने Modes of Heat Transfer होते हैं बेसिक्स, उसके बाद इसके गवर्निंग लॉस क्या-क्या है बेसिक्स वो देखेंगे, उसके बाद हम लोग कंडक्शन में एंट्री करेंगे। ठीक है, तो पहले ये पढ़ना हम लोग के लिए जरूरी होता है। तो एक बार आप लोग को ओवरव्यू देता हूं कि किस किस तरह के हीट ट्रांसफर हम लोगों को देखने होते हैं। ठीक है, अब हमको पता है कि हमारे पास जो स्टेट ऑफ मैटर्स है वो तीन होते हैं, solid, liquid and gas. Liquid और गैस को कलेक्टिवली हम लोग फ्लूइड्स की कैटेगरी में डाल सकते हैं। ठीक है, सो जब थर्मोडायनेमिक्स की बात होती है तो थर्मोडायनेमिक्स में, थर्मोडायनेमिक्स में ये क्लियर नहीं किया जाता है कि अगर कोई पर्टिकुलर सब्सटेंस है, अगर उसमें हीट ट्रांसफर हो रहा है, आइदर वो हीट गेन कर रहा है या हीट लूज कर रहा है, तो उस सिचुएशन में वहां पर उसके अंदर विद इन द सिस्टम किस तरह से हीट ट्रेवल कर रही है, किस तरह से पार्टिकल टू पार्टिकल हीट जा रही है, इस मैकेनिज्म ऑफ हीट ट्रांसफर के बारे में सब्जेक्ट में हम लोग नहीं पढ़ते हैं। तो उस डिटेल को हम लोग यहां हमारे हीट ट्रांसफर के सब्जेक्ट में कवर करेंगे। ठीक है, तो देखते हैं सबसे पहला हीट ट्रांसफर होता है आपके पास कंडक्शन। तो थ्री Modes of Heat Transfer होते हैं, कंडक्शन, ओके, सेकंड होता है बच्चों आपके पास कन्वेक्शन, एंड उसके बाद होता है आपके पास third, that is thermal radiation, और सिंपली इसको रेडिएशन भी बोल सकते हो।
ठीक है, इस तरह से होता है। तो तीन नाम याद रखना है, पहले तो कंडक्शन, कन्वेक्शन, थर्मल रेडिएशन, ये तीन अलग मोड ऑफ हीट ट्रांसफर है। अब ये कैसे है इसका एक जस्ट ओवरव्यू देता हूँ मैं। पहले तो पहले कंडक्शन की बात करते हैं। तो कंडक्शन कब होगा? तो कंडक्शन की बात करते हैं, कंडक्शन होगा तब जब आपको हीट ट्रांसफर देखने को मिलेगा सेम मीडियम्स में, सेम मीडियम में। यानी कि हमने जैसा कि बात की कि तीन स्टेट ऑफ मैटर होंगे, सॉलिड, लिक्विड, गैस। तो हमारे पास जो मीडियम भी होता है वो इसी के आधार पे होता है। सॉलिड मीडियम हो सकता है, यानी कि कोई बॉडी सॉलिड हो सकती है। तो एक सॉलिड मैटर में जब हीट ट्रांसफर होगा तो हम कहेंगे कि जो मीडियम है वो सॉलिड है। सेम ऐसी जब लिक्विड में जब हीट ट्रांसफर होगा तो कहेंगे कि मीडियम क्या है, लिक्विड है। जब गैस में हीट ट्रांसफर होगा तो हम कहेंगे कि मीडियम क्या है, गैस है। ठीक है, सो लिक्विड और गैस को कलेक्टिवली फ्लूइड मीडियम मैं ऐसा बोलूँगा। तो हमारे पास अगर मीडियम सेम है, यानी कि सॉलिड से सॉलिड में, एक सॉलिड से दूसरे सॉलिड में, या एक सॉलिड के एक किसी पॉइंट से एक सॉलिड के उसी सॉलिड के दूसरे किसी पॉइंट पर हीट जा रही होगी, तो ये हीट जा रही होगी through conduction. Okay, so conduction क्या है? कंडक्शन जो है this is heat transfer in same medium. पहला पॉइंट इसमें नोट करेंगे सभी अपनी कॉपी में, heat transfer, heat transfer in same medium, heat transfer in same medium, जैसे कि solid to solid, liquid to liquid और गैस टू गैस, ऐसा मैं कहूँगा। तो सब सेम मीडियम में हीट ट्रांसफर हो रहा होगा तो हम कहेंगे कि यहाँ पर मोड ऑफ हीट ट्रांसफर जो होना है वो क्या होगा, कंडक्शन होगा। नाउ इसमें एक इंपॉर्टेंट क्लॉज ये है कि जब सेम मीडियम में हीट ट्रांसफर हो रहा होगा, जैसे कि solid to solid, liquid to liquid या गैस टू गैस, तो इस समय जो मीडियम होगा, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो, वो रेस्ट पे होगा, स्टेशनरी मीडियम होगा। So the second important point of conduction heat transfer is medium, medium is at rest, और you can say medium must be at rest, medium must be at rest. अब ये जो मैंने क्लॉज इसमें बताया कि भाई हमारे पास जो मीडियम है that must be at rest, तो ये यहाँ पर लिक्विड और गैस में थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। क्यों? जब हम लिक्विड को आप देखते हैं अपने आसपास की रोजमर्रा की जिंदगी में देखते हैं हम कि जब हम किसी गैस को या किसी लिक्विड को, जैसे कि आप किसी बर्तन में पानी गर्म कर रहे हो तो आप देखते हो थोड़ी देर बाद जब पानी उबलने लग जाता है, so the particles start moving, okay. और इसका कारण बहुत बेसिक है, डेंसिटी डिफरेंस क्रिएट हो जाता है, गर्म करने पर किसी चीज को डेंसिटी चेंज होती है and different layers of the liquid में आपको डेंसिटी का डिफरेंस दिखाई देगा। So high density to lower density चीजें फ्लो होंगी। तो अगर आप कुछ एक्सटर्नल फोर्स नहीं भी लगा रहे हो तो naturally due to density difference motion होने की पूरी संभावना हमेशा रहेगी in case of liquid and gases. So एक एब्सोल्यूट रेस्ट कंडीशन यानी कि उसके पार्टिकल्स मूव ना करे, ऐसा अचीव कर पाना इन केस ऑफ लिक्विड और in case of gas, collectively बोले तो फ्लूइड्स में संभव नहीं रहेगा। तो यहाँ पर जो एक्सटेंड होगा कंडक्शन का वो कम होगा। सो कंडक्शन हीट ट्रांसफर उतना प्रोमिनेंट नहीं रहेगा लिक्विड्स में और गैसेस में। जबकि सॉलिड्स की बात करें, जब सॉलिड्स की बात करें तो सॉलिड्स में, सॉलिड्स में जो उसके पूरे पार्टिकल है due to strong attraction force हमेशा एक दूसरे के साथ, अ, सटे हुए रहते हैं, एक दूसरे से दूर नहीं भागते, रैंडम मोशन एक्सेट्रा ऐसा कुछ भी नहीं होता है। So due to this the clause which is medium must be at rest, ये कंप्लीटली सेटिस्फाई कौन कर रहा है, सॉलिड कर रहा है। दैट्स व्हाई कंडक्शन प्रोमिनेंटली देखने को मिलता है सॉलिड्स में। So this was about conduction. तो कंडक्शन हीट ट्रांसफर क्या है, सेम मीडियम में हीट ट्रांसफर है। इसका मैं डायग्राम बना के दिखाता हूं। जैसे कि सपोज मेरे पास एक सॉलिड है, let us से सॉलिड नंबर 1। तो इस सॉलिड नंबर 1 पे किसी एक पॉइंट पे, let us से this is point A, से किसी दूसरे पॉइंट बी में देखो हीट ट्रांसफर हो रहा है। मैं बोला यहाँ से हीट जो है इस तरफ आगे की तरफ जा रही है, एंड ऑब्वियस सी बात है क्योंकि हीट ट्रांसफर हो रहा है, so from the second law of thermodynamics we know that heat flows from higher temperature to the lower temperature. इसका मतलब ये है पॉइंट ए का टेम्परेचर कुछ ज्यादा होगा as compare to B. Now temperature difference के कारण जो है हीट फ्लो हो रही होगी, but heat is flowing from one point to another point in same medium. Medium पूरा का पूरा क्या है, सॉलिड है। So the mode of heat transfer according to our criteria will be conduction. Similarly if you have two different solid, let us say steel हो गया, कॉपर हो गया, तो solid 1 solid 2, here material is different, एक सॉलिड 1 है एक सॉलिड 2 है, ठीक है, बट दोनों है तो solids. So, so medium is same, medium is same, that means जब भी मैं मीडियम सेम बोलूंगा तो स्टेट की बात करूंगा, सॉलिड होना चाहिए या तो लिक्विड्स होने चाहिए या तो गैस होना चाहिए, तो सॉलिड ही है। सो मीडियम का नेचर सेम है, ऑल दो केमिकल कंपोजिशंस वगैरह जो है उनकी प्रॉपर्टी वगैरह वो चीजें अलग हैं, बट है तो दोनों सॉलिड। तो इस पॉइंट से जैसे अब मैं पॉइंट ए लिया, ये दूसरे सॉलिड में पॉइंट बी लिया, लेकिन पूरा मीडियम कैसा है अभी भी सॉलिड है। सो अगेन अगर हीट ट्रांसफर हो रहा है from A to B, that means higher temperature A का होगा, लोअर टेम्परेचर बी का होगा, but in same medium heat transfer हो रहा है। सो इस तरह से जो हीट ट्रांसफर देखने को मिलेगा that will be your conduction heat transfer, ठीक है, that will be your conduction heat transfer. Okay, so conduction heat transfer का जो गवर्निंग लॉ दिया जाता है that is known as Fourier law. Okay, Fourier law, third point, Fourier law is governing law, governing law of conduction heat transfer, conduction Heat transfer, conduction heat transfer का ये गवर्निंग लॉ है जो कि दिया जाता है इस तरह से, जो कुछ इस तरीके का आपको दिखेगा। Q which is the heat transfer rate, this is rate of heat transfer, rate of heat transfer is equal to minus K into A into dt by dx। ठीक है, अब मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि ये रेट ऑफ हीट ट्रांसफर क्या होता है। बहुत से लोगों को पता नहीं होगा शायद कि रेट ऑफ हीट ट्रांसफर क्या होता है। अब देखो बच्चों क्या होगा, जब हम थर्मोडायनेमिक्स से बात करेंगे तो थर्मोडायनेमिक्स में क्या होगा, कोई एक सिस्टम होगा, कोई एक सिस्टम होगा, let us say this is your system which is initially at a temperature let us say T1। तो ये इसका स्टेट 1 है, स्टेट 1 पे अभी है, स्टेट 1 पे है, and in a particular process इसका टेम्परेचर या तो इंक्रीज या तो डिक्रीज हो रहा होगा। सो let us से यानी फाइनल टेम्परेचर T2 पर ये पहुंच जाता है, let us से यानी फाइनल टेम्परेचर T2 पे पहुंच जाता है। So between these two states, between these two states जो भी प्रोसेस एग्जीक्यूट हुआ उस दौरान टोटल कितना heat, that is a form of energy, कितना एनर्जी इंटरेक्शन इसने दिया वो हम थर्मोडायनेमिक्स के थ्रू बता सकते हैं। तो जैसे मैं बता सकता हूं कि स्टेट 1 टू स्टेट 2 यानी कि जो प्रोसेस है Q12 में कितनी टोटल हीट लगी, यानी कि टोटल हीट, टोटल हीट कितनी हुई ये मैं बता सकता हूं। सो एनर्जी है दैट इज जूल्स, तो कितने जूल्स यानी कि कितनी एनर्जी इसमें ट्रांसफर हुई in form of heat during the process 1 to 2, ये मैं बता सकता हूं थर्मोडायनेमिक्स। नाउ एडवांटेज यहां पर हीट ट्रांसफर सब्जेक्ट में हमको मिलता है, हम यहां ये बता सकते हैं कि किस रेट से हीट का ट्रांसफर हो रहा है। ठीक है, क्या होगा कि एक्चुअली में हमारा जो सिस्टम है वो स्टेट 1 से स्टेट 2 में एक सर्टेन टाइम में पहुंचता है। आई बात समझ में, एक सर्टेन टाइम में पहुंचता है। ऐसा कभी नहीं होगा कि ये अचानक से अचानक से जीरो टाइम इंटरवल में स्टेट 1 से स्टेट 2 पहुंच जाए। तो एक पर्टिकुलर टाइम इंटरवल में ये पूरा प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रहा होगा। तो हीट जो है वो लगातार इस सिस्टम से निकल रही होगी या फिर इसमें ऐड हो रही होगी, जिसके कारण ये फाइनली स्टेट 2 पे पहुंचेगा। ठीक है, अब ये हीट लगातार निकल रही है तो एक सेकंड में कितनी हीट इससे निकल रही है या इसको कितनी हीट मिल रही है, that is rate of heat transfer. So what is rate of heat transfer, आगे लिखता हूं मैं। रेट ऑफ हीट ट्रांसफर बच्चों होता है the heat transfer unit time, heat transfer in a unit time. Okay, तो rate of heat transfer it is defined as, it is defined, it is defined as heat transfer, heat transfer, heat transfer in a unit time. ठीक है, heat transfer in a unit time. तो हीट ट्रांसफर की यूनिट क्या थी, देखो थर्मोडायनेमिक्स से पढ़े हम लोग, जूल्स में लिखते हैं हीट ट्रांसफर को, तो ये हो जाएगा जूल्स पर यूनिट टाइम यानी कि जूल्स पर सेकंड। तो क्यू की जो यूनिट होगी, क्यू की जो यूनिट होगी, इसकी जो यूनिट होगी ये होगी आपके पास जूल्स पर सेकंड। अब बच्चों जूल्स पर सेकंड को क्या लिखते हैं, इसको लिखते हैं वॉट्स।
इसको लिखते हैं वॉट्स। तो जूल्स पर सेकेंड यानी कि वॉट्स हमारा रेट ऑफ हीट ट्रांसफर होगा। तो ये बताएगा कि एक सेकेंड में कितना एनर्जी यहां से आ रहा है या इसमें या फिर यहां से जा रहा है, ठीक है। आई बात समझ में? तो टोटल जो एक्सचेंज हो रहा है एनर्जी का इन फॉर्म ऑफ हीट एक सेकेंड में कितना हो रहा है वो हम बता रहे हैं। तो हम बता दिए बेसिकली कि रेट ऑफ हीट ट्रांसफर क्या है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो टाइम फॉर्म में, इस तरह से टाइम रेट फॉर्म में। तो बेसिकली टाइम रेट फॉर्म क्या हो जाएगा, जो आपके पास क्यू है ये जूल्स में है, जे लिख देता हूं मैं जूल्स में, in a given time interval. तो ये आपको मिल गया, this is rate of heat transfer, rate of heat transfer. तो इसको dq by dt बार बार ना लिख के हम लोग हमारे सब्जेक्ट सीधा क्यू लिखेंगे। जब थर्मोडायनेमिक्स में क्यू लिखते थे तो उसकी यूनिट हम लोग जूल्स में प्रीफर करते थे, बट यहां पर हीट ट्रांसफर में हम जब क्यू लिखेंगे तो उसका मतलब होगा रेट ऑफ हीट ट्रांसफर, जो कि बेसिकली है dq by dt। This is your, this is your heat transfer in a given time interval. ये हो गया आप लोगों के पास। तो ये इसको डिवाइड कर दिया गिवन टाइम इंटरवल को, तो यहां पर आपको मिल गया, यहां पर आपको मिल गया rate of heat transfer. This is heat transfer in a given time interval, और ये क्या आपके पास जो टाइम इंटरवल है, दोनों को डिवाइड कर दोगे तो क्या मिल जाएगा, रेट ऑफ हीट ट्रांसफर आपको मिल जाएगा वॉट्स में, ठीक है। ये इस तरह से एक बेसिक सा हम लोगों ने देखा। So dq by dt that is equal to rate of heat transfer, इसको हम लोग क्यू ही लिखेंगे, ठीक है। अब कंडक्शन हीट ट्रांसफर की बात कर रहे हैं तो फोरियर लॉ जो है, ठीक है, फोरियर लॉ जो है इसका गवर्निंग लॉ है जिसके सर्टेन एजम्पशंस है that we will see in the, uh, conduction only, ठीक है। जब कंडक्शन में घुसेंगे तब वहां पर मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या उसके एजम्पशंस हैं, उसके सर्टेन एजम्पशंस जो है। नाउ यहां पर जो के है, K is a thermophysical property जिसको कहा जाता है thermal conductivity. This is a thermophysical, a thermophysical property, a thermophysical property, okay, known as, known as thermal conductivity. इसकी जो यूनिट होती है ये होती है वॉट पर मीटर केल्विन, और ऐसा लिख सकते हैं वॉट पर मीटर डिग्री सेल्सियस, और ऐसा भी कई जगह देखने को मिलेगा वॉट पर मीटर डिग्री, इस तरह से। और कुछ नॉन स्टैंडर्ड फॉर्म में भी इसको लिखा जा सकता है, बट ये स्टैंडर्ड फॉर्म्स है, ठीक है। तो अब ये क्या बताता है, थर्मल कंडक्टिविटी एक थर्मोफिजिकल प्रॉपर्टी, यानी कि बेसिकली आप कह लीजिए प्रॉपर्टी है जिसके कारण कंडक्शन ज्यादा हो रहा है किसी मटेरियल में या कम होगा मटेरियल में, वो पता चल सकता है। तो जिस मटेरियल की कंडक्टिविटी ज्यादा होगी वो एक अच्छा कंडक्टर होगा, जिसकी कंडक्टिविटी यानी कि की वैल्यू इसमें कम होगी वो एक बैड कंडक्टर होगा। सो के जो है यहां पर ये बेसिकली बच्चों बताता है आपको ease of conduction, ease of conduction, के कंडक्शन होना किसी मटेरियल में कितना आसान है या कितना मुश्किल है। तो if K is high, it's a good conductor. If K is low, it will be a bad conductor. Now here what is A? A है आपके पास area. Area perpendicular to the direction of heat flow. Okay, A है आपके पास area perpendicular, perpendicular to direction of heat flow, direction of heat flow, ठीक है। तो जो जैसे कि आप सपोज इस तरह से बोल रहे हो, एक ऐसा एरो ड्रॉ करके आप बता रहे हो कि इस डायरेक्शन में हीट ट्रांसफर हो रहा है, सपोज आपने ऐसा शो किया किसी क्वेश्चन में। अब यहाँ पर जो भी बॉडी है, जैसे कि ये बॉडी है, तो इसका ये वाला जो एरिया आपको दिख रहा है, this area is perpendicular to the direction of heat flow, तो ये वाला एरिया की वैल्यू देखेंगे, सो दिस विल बी ए, ठीक है, so this will be A. Now आगे देखते हैं dt by dx। dt by dx से इसको बोलते हैं टेम्परेचर, टेम्परेचर ग्रेडियंट। क्या बोलते हैं? टेम्परेचर ग्रेडियंट बोलते हैं। टेम्परेचर ग्रेडियंट यानी कि change in temperature along x direction, change in temperature along x direction, ठीक है, change in temperature, change in temperature along x direction. अब जैसे कि आप, जैसे कि आप, जैसे कि आप इसमें देखते हैं, जैसे कि इसमें आप देखते हैं, कोई भी अगर आपके पास बॉडी है, जैसे कि एक वॉल है मेरे पास, है ना, इस तरह से वॉल है, तो वॉल में से कि हीट मैं बोल रहा हूँ कि इस डायरेक्शन में जा रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है, ऑब्वियस सी बात है, हीट जो है वो हायर टेम्परेचर साइड से लोअर टेम्परेचर साइड की तरफ जाएगा, हायर टेम्परेचर से लोअर टेम्परेचर की तरफ जाएगा इस तरह से। सो हाई, इस सरफेस का टेम्परेचर हाई होगा, इस सरफेस का टेम्परेचर लो होगा, ठीक है। तो heat, direction of heat transfer इस तरफ होगा, इस सरफेस का टेम्परेचर लो है, इस सरफेस का टेम्प-, इस सरफेस का टेम्परेचर हाई है, इस सरफेस का टेम्परेचर लो है, तो इस डायरेक्शन में हीट ट्रांसफर हो रहा होगा। सो इसको मैं जब लिखूं तो ये लिखूंगा x इक्वल टू जीरो इस डायरेक्शन में, this is your x direction, this is your x direction. ये इस तरफ मैं शो कर दिया टेम्परेचर्स को, तो ये टी वन शो हो गया, ये हो गया टी टू शो हो गया, ये हो गया x equal to L. L क्या है? एल इस वॉल की जैसे कि थिकनेस है, मैं बोल दूं, ठीक है। तो अब मैं देखना चाहता हूं कि टेम्परेचर ग्रेडियंट क्या होता है। तो टेम्परेचर ग्रेडियंट क्या बताता है कि एक्स डायरेक्शन में होने वाला temperature change. So dt by dx जैसे कि मैं यहां पर निकालता हूं, तो dt, dt मतलब T two minus T one, अपन इस डायरेक्शन में जा रहे हैं ना, तो T two minus T one divided by X two minus X one. X two मतलब ये वाला, ये हो गया एक्स वन। अब इसको अगर सॉल्व करोगे आप तो देख पाओगे क्योंकि टी टू जो है that is less than T one, correct बात है क्या? टी टू जो है that is less than T one. तो इस कंडीशन में यहां पर, यहां पर जो इसकी वैल्यू आ रही है टेम्परेचर ग्रेडियंट की, वो क्या आएगी? ये आएगी नेगेटिव। तो इसी नेगेटिव को मैनेज करने के लिए हमने ऑलरेडी यहां पर नेगेटिव लगा दिया है, क्योंकि डायरेक्शन हमारा स्पेसिफाइड है कि हीट इस तरफ जा रहा है, तो हम लोग को अगेन नेगेटिव या पॉजिटिव की कोई नीड नहीं है, तो हमको सिर्फ मैग्नीट्यूड की रिक्वायरमेंट होगी। दैट्स वाई इस नेगे-, यहां से जो सॉल्व करने पे नेगेटिव आएगा ठीक है, उसको मैनेज करने के लिए हम लोग सामने बाय डिफॉल्ट एक नेगेटिव सिंबल लगा देते हैं, तो हमारा आंसर जो है हमेशा वो पॉजिटिव आता है, नहीं कि किस, कितना हीट ट्रांसफर हो रहा है, the magnitude of the heat transfer कितना है वो हमको यहाँ पर मिल जाता है। So this is the Fourier's law, Fourier's law minus K A D T by D X, जहां D T by D X क्या है आपका टेम्परेचर ग्रेडियंट है, और टेम्परेचर ग्रेडियंट की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी, क्योंकि आगे जाने पर टेम्परेचर कम हो रहा है। अगर आगे जाने पर टेम्परेचर बढ़ता है, ठीक है, तो उस समय टेम्परेचर ग्रेडियंट पॉजिटिव हो जाएगा, यानी कि पहले टेम्परेचर आपका नेगेटिव है और आगे टेम्परेचर क्या है, मतलब लोअर टेम्परेचर और आगे के टेम्परेचर क्या है, हायर टेम्परेचर है, तो low to high temperature heat transfer होना पॉसिबल नहीं है। तो कभी भी हीट हाई टू, अ, लो तरफ आएगी, लो टू हाई हीट नहीं जाने वाली है, ठीक है। सो ये आप लोगों को इस तरह से जो, अ, टेम्परेचर ग्रेडियंट है उसकी वैल्यू नेगेटिव मिली, और this is your rate of heat transfer, ठीक है। इसकी यूनिट क्या होगी, इसको सॉल्व करने पे आपको वॉट्स मिलेगा। So this is the governing law for the conduction. Next देखते हैं हम लोग कन्वेक्शन के बारे में। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कन्वेक्शन के बारे में। ओके, कन्वेक्शन। सो कन्वेक्शन जो हीट ट्रांसफर है, कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर जो है, that is heat transfer between two different medium. जैसे कंडक्शन में बात किया कि सेम मीडियम होना चाहिए, कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर ऐसा है कि यहाँ पर आपके डिफरेंट मीडियम होंगे। जैसे कि आप देखोगे, जैसे मैं कमरे में खड़ा हूं, ये जो मेरा स्किन है इसको मैं एक सॉलिड जैसा मान सकता हूं। अब हमारे पास जो सराउंडिंग है दैट इज एयर, तो मेरी बॉडी से जो इस सराउंडिंग में हीट जा रहा है, तो ये दो डिफरेंट मीडियम हो जा रहे हैं, एक सॉलिड है और बाहर क्या है, गैस है। तो सॉलिड से गैस यानी कि दो डिफरेंट मीडियम हो गए। जब ऐसे केसेस में आपको एक सॉलिड सरफेस से हीट जाती हुई दिखेगी एक गैस में या लिक्विड में, तो यहां पर हम लोगों को कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर देखने को मिलेगा। So that is heat transfer between two different mediums, ठीक है। सो कन्वेक्शन क्या है, पहली चीज हीट ट्रांसफर जो है, heat transfer okay between, between different medium, between different medium, ठीक है, heat transfer between different medium, clear बात है। सो, ये हो गया आपके पास heat transfer between different medium जब देखने को मिलेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं दिखाऊं आपको, जैसे कि एक एग्जांपल दिखाऊं तो जैसे कि एक सॉलिड सरफेस है, एक सॉलिड सरफेस है, दिस इज सॉलिड, और इसके ऊपर कोई भी फ्लूइड हो सकता है, कोई फ्लूइड है इस तरफ, तो इस सॉलिड टू इस फ्लूइड में जो हीट ट्रांसफर देखने को मिलेगा, ठीक है, जैसे कि मैं बोलता हूं सॉलिड का जो सरफेस टेम्परेचर है वो टीएस है, फ्लूइड का टेम्परेचर टी इनफाइनाइट है, और TS is greater than T infinite. तो ऑब्वियस सी बात है higher temperature to lower temperature heat transfer होगा, तो इस डायरेक्शन में आपको हीट का ट्रांसफर दिखेगा। बट मीडियम देखिए सॉलिड से हीट निकल करके फ्लूइड में जा रही है, तो यहाँ डिफरेंट मीडियम हो गए, तो यहाँ पर जो मोड ऑफ हीट ट्रांसफर होगा दैट इज कन्वेक्शन। अब जैसे कि मैं बात कर रहा हूं कि फ्लूइड में हीट जा रही है, फ्लूइड में हीट जा रही है, तो मीडियम जो है वो किसमें आ गया है, मोशन में आ गया है, ठीक है, मीडियम किसमें आ गया है, मोशन में आ गया। तो जब मीडियम मोशन में आ जाता है तो उसमें हम लोगों को जो हीट ट्रांसफर देखने को मिलता है दैट इज कन्वेक्शन। सो यहां पर सेकंड पॉइंट नोट करेंगे कि मीडियम जो होगा, मीडियम जो होगा is in is in motion, is in motion, ठीक है, इज इन मोशन। मीडियम किसमें होगा, मोशन में होगा। तो उसके कारण यहाँ पर उसका मोशन जो है, जिसको हम लोग बल्क मोशन कहते हैं, so due to this bulk motion and जो थोड़ा बहुत कंडक्शन हो रहा होगा उसके कारण आप लोगों को कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर देखने को मिलता है। सो कन्वेक्शन हीट ट्रांसफर में कंडक्शन और साथ ही साथ जो मोशन हो रहा है that is bulk motion of the fluid particles, उसके कारण एनर्जी आपस में सारे पार्टिकल्स में डिसिपेट होती है, ठीक है। So this is about convection. Now convection जो है उसका गवर्निंग लॉ क्या है, गवर्निंग लॉ, इसका जो गवर्निंग लॉ है that is known as Newton's law of cooling, that is known as Newton's, Newton's law of cooling, ठीक है, न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग बोलते हैं, जिसमें रेट ऑफ हीट ट्रांसफर आप डिस्कस कर चुके हैं। रेट ऑफ हीट ट्रांसफर को इसमें दिया जाता है as H A T S minus T infinite, T S minus T infinite, और सिंपल इसको आप ऐसा लिख सकते हो एच ए डेल्टा टी, इस तरह से आप इसको लिख सकते हो, ठीक है। सो इसमें क्यू तो रेट ऑफ हीट ट्रांसफर है, एच क्या है, एच आपके पास कन्वेक्टिव हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट या फिर सिंपली इसको हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट बोल सकते हो। ये हो जाएगा convective, convective heat transfer coefficient, और सिंपली इसको आप हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट, ठीक है, हीट ट्रांसफर, हीट ट्रांसफर कोफिशिएंट इसको आप बोल सकते हो, ठीक है। इसकी जो यूनिट हो जाएगी आप यहाँ से देख सकते हो, ये हो गया जैसे कि वॉट में, इसको ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका इस ऐसा यूनिट एरिया का मीटर स्क्वायर हो जाएगा, और टेम्परेचर चेंज है तो इसको आप डिग्री सेल्सियस में लिखो या आप केल्विन में लिखो, फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि डिफरेंस इन टेम्परेचर है, ठीक है। तो उस कंडीशन में, उस कंडीशन में हमारा, उस कंडीशन में हमारा इसका यूनिट क्या जाएगा, वॉट पर मीटर स्क्वायर केल्विन या watt पर मीटर स्क्वायर डिग्री सेल्सियस, ऐसा लिख सकते हैं। तो वॉट पर मीटर स्क्वायर केल्विन, और ऐसा भी लिख सकते हो watt पर metre square degree Celsius. This will be the SI unit of heat transfer coefficient, ठीक है। नाउ ये रहा आपका पूरा कन्वेक्शन के बारे में। डिफरेंट टाइप्स ऑफ कन्वेक्शन होते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम लोग बात किए कि जब मोशन होगा, मीडियम इन मोशन होगा तब कन्वेक्शन होगा। तो मोशन जो है नेचुरली हो सकता है, जैसे कुछ देर पहले मैंने बात किया कि आप किसी भी फ्लूइड को अगर गर्म करोगे तो वहाँ पर डेंसिटी का डिफरेंस क्रिएट होगा। Due to this density difference अगर हीट ट्रांसफर देखने को मिल रहा है, मैंने मोशन देखने को मिल रहा है इस, इस मोशन के दौरान, तो ये नेचुरल कन्वेक्शन है, क्योंकि यहाँ मोशन तो है but that motion is due to density difference which is a natural phenomena. तो इस कन्वेक्शन को नेचुरल या फिर फ्री कन्वेक्शन हम कहेंगे। जबकि अगर हम किसी फ्लूइड को जबरदस्ती फ्लो कराएँ, पंप या फैन या ब्लोअर लगा करके सॉलिड सरफेस पर मैं हम लोग अगर फ्लो कराएँ, तो उस कंडीशन में फ्लूइड खुद ब खुद फ्लो नहीं हो रहा है, जबकि वो हमारे द्वारा लगाए गए एक्सटर्नल एफर्ट के कारण फ्लो हो रहा है, तो इसको हम लोग बोलते हैं फोर्स्ड कन्वेक्शन। आगे कन्वेक्शन में जब हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं तो हमको पता चलता है कि कभी कई कई केस ऐसे भी होते हैं जहां फोर्स और फ्री साथ साथ भी हो रहा होता है, ठीक है। चलिए, तो ये था कन्वेक्शन के बारे में पूरा डिटेल। नेक्स्ट बात करते हैं अब हम लोग रेडिएशन या थर्मल रेडिएशन।
थर्मल रेडिएशन। तो ये last third mode of heat transfer है हमारे पास। हम लोग जैसे कि देखा कि जो हीट है फर्स्ट केस में सेम मीडियम में solid to solid, liquid to liquid, gas to gas conduction के केस में ऐसा हीट ट्रांसफर देखने को मिल रहा था, जबकि कन्वेक्शन में डिफरेंट मीडियम्स के दौरान डिफरेंट मीडियम्स के बीच में आप लोगों को हीट ट्रांसफर देखने को मिल रहा था। अब ऐसा भी हो सकता है कि आपके पास कोई मीडियम ही ना हो, जैसे कि हम देख सकते हैं सूर्य जो है वहाँ से हमारी धरती तक जो हीट आती है, जो गर्मी आती है, उसके लिए कोई बीच में ऐसा लिक्विड या गैस मीडियम नहीं है, क्योंकि हम ऐसा मान करके चलते हैं कि जो हमारा, आ, हमारा जो स्पेस है उसमें कोई भी ऐसा सब्सटेंस मौजूद नहीं है। So we consider that there is no medium between the sun and earth. So वहाँ पर भी लेकिन आपको गर्मी का एहसास हो रहा है, सूर्य से धरती पे गर्मी आ रही है, तो यहाँ पर हीट ट्रांसफर आपको देखने को तो मिल रहा है, बट यहाँ पर कोई मीडियम नहीं है। तो जब हीट ट्रांसफर हो रहा होगा विदाउट एनी मीडियम, मतलब मीडियम हो चाहे मत हो, ये हीट ट्रांसफर संभव है इजीली, ठीक है। सो विदाउट मीडियम जो हीट ट्रांसफर पॉसिबल होगा, विदाउट मीडियम जो हीट ट्रांसफर पॉसिबल होगा उसको हम बोलेंगे रेडिएशन हीट ट्रांसफर। आप बोलेंगे सर ऐसा कैसे हो सकता है? तो बेटा ऐसा इसलिए हो सकता है क्योंकि थर्मल रेडिएशन हीट ट्रांसफर जो होता है, okay, it is due to electromagnetic waves, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स। तो क-, कई जो बॉडीज होगी, जो भी बॉडी होंगी, ठीक है, जो भी बॉडी होगी एक at a particular temperature attain करने के बाद उनसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स निकलती हैं, ठीक है। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में जो फोटॉन्स होते हैं वो ट्रेवल करते, प्रोपोगेट होते हैं आगे की तरफ, and photons are the basic form of energy, quanta of energy बोलते हैं। तो इस फोटॉन्स के फॉर्म में जो एनर्जी है एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होती है, और हमको पता है कि फोटॉन्स को यानी कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स को ट्रैवल करने के लिए मीडियम की कोई आवश्यकता नहीं होती है। That is why thermal radiation heat transfer जो है वो बिना मीडियम के संभव है। नाउ इसका गवर्निंग लॉ क्या है? इसका गवर्निंग लॉ क्या है? इसका गवर्निंग लॉ है आपके पास स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ। हालाँकि जब आप फुल कोर्स पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि बहुत सारे लॉज और भी हैं इसके साथ साथ में, बट मेजरली हम लोग यूज करते हैं स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ जो कि ब्लैक बॉडी के लिए दिया गया था। नाउ एक लॉ होता है that is Provost law. Provost law बहुत पहले आया था, उसने ये कहा था कि कोई भी बॉडी जिसका टेम्परेचर जीरो केल्विन यानी कि एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर से ज्यादा है वो थर्मल रेडिएशन एमिट करती है, वो रेडिएशन एमिट करती है। तो रेडिएशन जो होता है वो हर टेम्परेचर पे निकल रहा होता है, बट हम जब तक कि हायर टेम्परेचर नहीं आ जाता तब तक के थर्मल रेडिएशन के इफेक्ट को उतना प्रोमिनेंट नहीं मानते हैं। So we consider the radiation heat transfer only at the higher cases, but ये एक फैक्ट है कि हर एक टेम्परेचर पर आपको हीट ट्रांसफर रेडिएशन के थ्रू देखने को मिलता है, ठीक है। सो, उसके बारे में बात करेंगे जब हम लोग, अ, रेडिएशन वाले पार्ट में एंटर करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए होता है आपके पास स्टीफन Boltzmann law which is initially for a black body. किसके लिए दिया जाता है? ब्लैक बॉडी के लिए दिया जाता है। ब्लैक बॉडी ऐसा कुछ नहीं है कि जो काले रंग का होगा उसको ब्लैक बॉडी कहेंगे। ब्लैक बॉडी ऐसी बॉडी को कहते हैं जो आपके पास परफेक्ट, अ, अब्जॉर्बर होती है, बहुत अच्छा, सारे का सारा उस पर इंसिडेंट रेडिएशन को एब्जॉर्ब कर लेती है, साथ ही साथ इसकी एमिट करने की क्षमता भी हाईएस्ट होती है। ओके, सो एमिट करना एंड रिफ्लेक्ट करना इज टू डिफरेंट थिंग। जैसे कि अभी आपको ये बोर्ड दिख रहा है, ठीक है, ये बोर्ड दिख रहा है, अब आपको ब्लैक कलर का दिख रहा है तो ऐसा नहीं कि ब्लैक बॉडी है, हाँ, लेकिन जैसे कि मान लीजिए, मान लीजिए कि अगर ये किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे है और अगर मैं कह रहा हूं कि ये ब्लैक बॉडी है, तो इस टेम्परेचर के कारण ये ब-, हाईएस्ट रेडिएशन एनर्जी एमिट करेगा। तो एमिट करने का, एमिट करने का मतलब क्या होता है कि हमारे पास जो एनर्जी है उसको रिलीज करना, ठीक है। तो थ्रू रेडिएशन ऐसी एक बॉडी हम हाइपोथेटिकली मानते हैं जिसकी एमिसिव पावर मैक्सिमम होती है, ठीक है, that is known as a black body. So black body में एब्जॉर्ब करने की क्षमता तो होगी मैक्सिमम, यानी कि इसके सरफेस पे जितना भी, जितना भी इंसिडेंट रेडिएशन होगा, जो भी इसके ऊपर रेडिएशन आएगी उसको पूरी तरह से ये एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक है। और अपन, और इसका कुछ टेम्परेचर होगा तो उस पर्टिकुलर टेम्परेचर के कारण इसकी एमिट करने की क्षमता भी क्या होगी, बाकी बॉडीज के कंपेयर में सबसे ज्यादा होगी, ठीक है। तो this is a perfect absorber as well as a perfect emitter. We will get into the details of the black body in radiation heat transfer chapter. Clear है? तो, अ, ब्लैक बॉडी के लिए बात करते हैं यहाँ पर। नाउ यहाँ पर हम लोग जो देखते हैं, अ, लॉ जो देखते हैं, that is not directly for heat transfer it but for the emissive power. जैसे कि मैंने बोला कि इसकी एमिट करने की क्षमता सबसे ज्यादा होती है। तो एमिसिव पावर का मतलब क्या होता है बताता हूं। Emissive power of black body को ईबी से लिखते हैं। एमिसिव पावर बात करता है आपके पास कि एक अगर कोई ब्लैक बॉडी है, जैसे कि ये ब्लैक बॉडी है, तो ब्लैक बॉडी का कुछ सरफेस होगा, तो इसके सरफेस से, सुनना ध्यान से, इसके सरफेस से, इसके सरफेस से बात करेंगे तो इसके सरफेस से एक यूनिट एरिया से एक सेकंड में कितने joules of energy due through radiation निकल रही है, ठीक है। सो फिर से सुनना, क्या बोला कि इसके सरफेस से एक यूनिट एरिया में एक यूनिट टाइम में कितना थर्मल रेडिएशन निकल रहा है, that is known as the emissive power. This is also known as the total emissive power of the black body, because black body, मैं जस्ट ब्रीफिंग दे रहा हूं यहां पर, इंट्रोडक्शन, पूरा डिटेल आपको मिलेगा जब हम लोग रेडिएशन पढ़ेंगे। ब्लैक बॉडी को एक डिफ्यूज्ड एमिटर कहा जाता है, यानी कि ये हर संभव दिशा में रेडिएशन छोड़ती है। जितने डायरेक्शन आप सोच सकते हो सभी डायरेक्शन में ये रेडिएशन एमिट करेगी, इस तरह से सभी डायरेक्शन में रेडिएशन एमिट करेगी। सो, इसीलिए टोटल रेडिएशन की बात करते हैं। तो जितना एनर्जी थ्रू रेडिएशन ये रिलीज कर रही है from a unit area in a unit time, that is known as emissive power. So this is emissive power, emissive power है ये, emissive power of black body, black body. So this is total radiation okay, emitted by the body, by the body, okay, per unit area, per unit area, per unit time. ठीक है, तो एक यूनिट एरिया में से एक यूनिट टाइम में कितना एनर्जी रिलीज होगा उसके बारे में ये बता रहा है। तो एनर्जी है यानी कि जूल्स पर यूनिट एरिया यानी कि पर metre square per unit time यानी कि सेकंड। तो जूल्स पर सेकंड बन गया आपके पास वॉट्स, तो इसकी यूनिट क्या आ जाएगी, watt per metre square. So this is given as from the Stefan Boltzmann law we can write the emissive power of the black body EB is equal to sigma into T raised to power 4. यानी कि जो एमिसिव पावर होगी, स्टीफन बोल्ट्जमैन लॉ कहता है जो एमिसिव पावर होगी किसी ब्लैक बॉडी की वो उसके एब्सोल्यूट टेम्परेचर पे, टी क्या है बेटा, एब्सोल्यूट टेम्परेचर यानी कि टेम्परेचर इन केल्विन, केल्विन में नाप रहे हैं हम लोग, यानी कि केल्विन में लेना है ना इसको, हमेशा कुछ भी हो जाए केल्विन में लेंगे, चाहे डिग्री सेल्सियस में क्यों ना दिया हो टेम्परेचर। सो एब्सोल्यूट टेम्परेचर की पावर की फोर्थ पावर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो जब प्रोपोर्शनैलिटी को हटाते हैं तो एक कांस्टेंट आता है सिग्मा, जिसको बोलते हैं Stefan Boltzmann, Stefan Boltzmann, Stefan Boltzmann constant. इसकी वैल्यू होती है 5.67 into ten to power minus eight, ten to power minus eight, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपके पास इसका, यहाँ से इसको ट्रांसफर कर दोगे तो क्या आ जाएगा, देखो यहाँ पर वॉट पर मीटर स्क्वायर ऑलरेडी है, ये केल्विन है, केल्विन रेस टू पावर 4 है, तो उधर जब ट्रांसफर कर तो क्या मिलेगा, watt per metre square kelvin raise to power 4। This is your sigma, this is your sigma, that is your Stefan Boltzmann constant, इसकी वैल्यू और ये उसकी यूनिट है। तो this is the governing law of the radiation heat transfer. तो ये होते हैं आपके 3 Modes of Heat Transfer। चलिए अब देखते हैं हम लोग कंडक्शन हीट ट्रांसफर के बारे में। सो अब देखते हैं mechanism of conduction heat transfer. तो जैसा कि कंडक्शन हीट ट्रांसफर के बारे में हमको पता है कि ये सेम मीडियम में होगा, यानी कि solid to solid, liquid to liquid या गैस टू गैस हम कहेंगे, ऐसा ये होगा। और जब ये हो रहा होगा उस समय यहाँ पर जो मीडियम होगा, चाहे वो सॉलिड हो लिक्विड हो गैस हो, उसका स्टेशनरी होना जरूरी होगा। बट लिक्विड में और गैस में ऐसा संभव नहीं है कि हीट ट्रांसफर के दौरान जो उसमें, अ, अ, जो पार्टिकल्स हैं उनके वो रेस्ट पर है। दैट्स वाई लिक्विड और गैसेस में उतना प्रोमिनेंटली कंडक्शन देखने को नहीं मिलता है, जबकि सॉलिड में कंडक्शन लोगों को प्रोमिनेंटली देखने को मिलता है, ठीक है। तो जो मैकेनिज्म है वो दो तरह से हम उसको स्टडी कर सकते हैं, एक है मोशन ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स और दूसरा है मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर। अब ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, हमको पता है कि किसी भी, किसी भी आप एलिमेंट का किसी का भी अगर आप लोग, अ, बोर्स मॉडल देखते हो तो आपको उसके जो सबसे आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, that is the electron on the valence orbit. Now उस वहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स हैं That is equal to the number of free electrons, ठीक है, that is equal to the number of free electrons. Now अब क्या होता है, तो हमारे पास जो वैलेंस बैंड में जो इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं, जब हम लोग किसी भी सब्सटेंस को हीट देंगे, heat is a form of energy, तो ये जो वैलेंस बैंड में मौजूद जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इनकी एनर्जी लेवल बढ़ने लग जाएगी। तो एनर्जी लेवल जो है इस लास्ट ऑर्बिट में, that is initially the valence band, यानी कि उसकी जो इनिशियल एनर्जी लेवल है उसको हम लोग वैलेंस बैंड बोलते हैं। अब हमने क्या किया उसको, अब हमने उसको एनर्जी दिया, तो एनर्जी देने के कारण, एनर्जी देने के कारण उसका जो एनर्जी है इंक्रीज हुआ और वो वैलेंस बैंड से यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कंडक्शन बैंड में चले गए, वो कंडक्शन बैंड में चले गए, यानी कि हायर एनर्जी लेवल पे चले गए। So once the electrons in the valence band has reached the higher energy level, that is conduction band, तब ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो वैलेंस बैंड में थे इनिशियली, अब ये इलेक्ट्रॉन्स फ्री टू मूव हो जाते हैं। So now they are free to move in the material, in the matter, तो इसको कहते हैं हम लोग फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। So free electrons is equal to number of electrons in valence band, number of electrons in valence band, but free electron valence band में नहीं रहता है। फ्री इलेक्ट्रॉन कब रहता है? जब वैलेंस बैंड में मौजूद इलेक्ट्रॉन्स एनर्जी इंक्रीज करके अपनी कंडक्शन बैंड में आ जाते हैं, ठीक है। सो फ्री इलेक्ट्रॉन्स का बेसिकली किस बैंड में होते हैं? कंडक्शन बैंड में होते हैं, यानी कि हायर एनर्जी लेवल पे रहते हैं। And due to this higher energy level ये अब अक्रॉस द, अ, जो आपके पास मैटर है उसमें मूव करेंगे, और क्योंकि ये अपने साथ एनर्जी कैरी करके लेकर के जा रहे हैं, दैट इज वाई ये आगे वाले पार्टिकल्स को ये एनर्जी ट्रांसफर करेंगे, और इस तरह से due to due to the transfer और due to the motion of free electrons in the material conduction जो है वो होने लग जाएगा, ठीक है। सो एक जगह जिस जगह आप जैसे कि हीट देते हो, जैसे कि यहाँ से आप इस सरफेस पे जैसे कि हीट दे रहे हो, तो यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स हैं, ठीक है, जो पार्टिकल्स हैं, उनमें जो इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं वो हायर एनर्जी लेवल पे जाएँगे, यानी कि कंडक्शन बैंड में जाएँगे, then they will start moving freely, और ये आगे की तरफ मूव करना चालू करेंगे, हायर एनर्जी लेवल से लोअर एनर्जी लेवल की तरफ मूव करना चालू करेंगे, ठीक है। And that's why motion of free electrons जो है वो चालू हो जाएगा, मोशन ऑफ फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो है वो चालू हो जाएगा, and they will transfer the heat from one point to another point. So this is the first mechanism, that is the motion of free electrons. तो इसके होने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे पास जो भी सब्सटेंस है उसमें बहुत अच्छे मात्रा में फ्री इलेक्ट्रॉन्स हो। अगर उसमें फ्री इलेक्ट्रॉन्स कम होंगे तो फिर वहाँ पर इस मैकेनिज्म के कारण हीट ट्रांसफर होना की मात्रा जो होगी वो कम होगी। जैसे कि हम प्योर मेटल्स की बात करें तो मेटल्स वगैरह में फ्री इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं बहुत अच्छी मात्रा में होते हैं, दैट्स वाई वहाँ पर कंडक्शन बहुत अच्छे से देखने को मिलता है। दूसरा मैकेनिज्म होता है मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर। अब हो क्या क्या है, देखिए हम लोग जब किसी भी चीज़ को एनर्जी देंगे, ठीक है, तो उसके, उसका, उसका एनर्जी लेवल, एनर्जी लेवल जो होगा उसका एनर्जी लेवल पहले के कंपेयर में ज़्यादा हो जाएगा, बढ़ जाएगा एनर्जी लेवल उसका। तो अब क्या होता है, अगर मान लीजिए हमारे पास जो पार्टिकल्स हैं वो फ्री टू मूव है, just like in liquid and gases जो पार्टिकल्स होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, they are free to move, ठीक है, उनके बीच एकदम वीक अट्रैक्शन होता है। सो, अगर इस तरह से किसी पार्टिकल को आप एनर्जी मिल जाती कहीं से, आप उसको एनर्जी दे देते हो, so the kinetic energy of this particle will increase. और ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, अपने नेबरिंग जो पार्टिकल्स हैं उनसे जा करके कोलाइड होगा और इस तरह से क्या करेगा, ये अपनी एनर्जी अपने नेबरिंग पार्टिकल्स को दे देगा। तो ये जो एनर्जी थी which is nothing but the heat, वो एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल में ट्रांसफर हो गई। This is known as molecular momentum transfer. तो यहाँ पर हमने जब इसको एनर्जी दी, that is इसको जब हीट दिया, तो इसकी एनर्जी इंक्रीज हो गई और ये हायर, हायर वेलोसिटी से और रैंडमली मूव करने लग गया और अपने नेबरिंग पार्टिकल्स के साथ जाके कोलाइड हुआ, तो अपनी एनर्जी अपने नेबरिंग पार्टिकल्स को दे दिया। तो इस तरह से जो एनर्जी थी वो एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफर हो गई बाय मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर, ठीक है। अब सॉलिड्स में, सॉलिड्स में मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर कैसे होगा? सॉलिड में तो ऑब्वियसली बात है जो पार्टिकल्स है they are not free to move, they are not free to move. तो इन, इन दैट केस जब हम लोग उसको हीट देंगे, so instead of moving and colliding with the neighbouring particles, it will start vibrating at, at its own location. यहाँ पर जैसे ही इसको एनर्जी मिलेगी, एज स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन फोर्स है, it can not move away, कहीं जा नहीं सकता, ये किसी को जाकर के हिट नहीं कर सकता। ये जो पार्टिकल है वो ड्यू टू स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन अपनी जगह पर फिक्स है। सो, ये क्या करेगा, ये instead of moving from one location to another, it will start vibrating at the particular location. ये इस जगह पे वाइब्रेट करने लग जाएगा। एंड देन ये जो वाइब्रेशंस हैं, और ये ऐसे बहुत सारे जगह पे हो रहा होगा, बहुत सारे जगह पे हो रहा होगा, ब-, जहां जहां से हीट इंटर कर रही है हर जगह पर आप लोग को जिन जिन पार्टिकल्स को ये एनर्जी मिलेगी, हर एक क्या करने लग जाएंगे, वाइब्रेट करने लग जाएंगे। और क्योंकि सारे पार्टिकल्स एक दूसरे के बहुत पास होते हैं, एक दूसरे के बहुत पास होते हैं, तो जो पूरा क्रिस्टल स्ट्रक्चर होगा या जो पूरा स्ट्रक्चर होगा कह लो, उन सभी में क्या होने लग जाएगा, वाइब्रेशन होने लग जाएगा। जैसे कि ऑब्वियस सी बात है, जैसे हम लोग किसी टेबल पे एक मोबाइल फोन रखे हैं, मोबाइल फोन पे जब कॉल आता है, फोन वाइब्रेट होता है, तो पूरे टेबल पे हम लोगों को वाइब्रेशन फील होता है। तो अगर एक पर्टिकुलर लोकेशन पे वाइब्रेशन स्टार्ट होगा तो इसके, इससे सटे हुए जो नेबरिंग पार्टिकल्स है, they will also start vibrating. So इस ये, इसकी एनर्जी राइज हुई, इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ गई, उसको इसने किसमें कन्वर्ट कर दिया, वाइब्रेशन के फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया। और ये जा, ये जा करके, यानी कि ये, ये अपने पड़ोसी जो नेबर्स है, जो इसके पार्टिकल्स हैं, उनको भी वाइब्रेट कराने लग गया, अपनी एनर्जी उनको दे दिया। तो इससे जो काइनेटिक एनर्जी है जब इसमें जाएगी तो वो भी फिर वाइब्रेट होना चालू कर देगा। So this is known as lattice vibration, which is also a type of molecular momentum transfer, और ये होता है सॉलिड्स में, ठीक है। तो दो तरीके से आपके पास जो कंडक्शन है वो होता है, पहला मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, दूसरा मॉलिक्यूलर मोमेंटम ट्रांसफर। जो लैटिस वाइब्रेशन है that is also type of molecular momentum transfer, ये सॉलिड्स में होता है, ठीक है। तो सॉलिड्स में हम लोगों को देखने को मिलता है लैटिस वाइब्रेशन, लैटिस वाइब्रेशन, ठीक है। और डायरेक्ट कोलिजन्स देखने को मिलते हैं हम लोगों को लिक्विड और गैस में, लिक्विड और गैस में हम लोगों को देखने को मिलते हैं। So this was about the mechanism of conduction heat transfer, ठीक है। अब आगे देखते हैं कंडक्शन के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट लाइक फोरियर्स लॉ में क्या चीजें होती हैं, उसके एजम्पशंस क्या हैं और उसको डिटेल में चलिए समझते हैं, ठीक है। तो अब देखते हैं हम लोग कंडक्शन हीट ट्रांसफर के बारे में। तो जैसे कि मैंने बताया कंडक्शन हीट ट्रांसफर का गवर्निंग लॉ है फोरियर लॉ। तो फोरियर लॉ के सर्टेन एजम्पशंस हैं और ये कैसे कंडक्ट हुआ था वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो कंडक्शन हीट ट्रांसफर का जो गवर्निंग लॉ है that is your Fourier law, it is an experimental law, इसको आप लोग डिराइव नहीं कर सकते हो। और इसमें बेसिकली उसने बोला था कि जो आपके पास Q है that is directly proportional to the area perpendicular to the heat transfer and directly proportional to the temperature gradient, जिसको हम लोग प्रोपोर्शनैलिटी को जब हटाते हैं तो conductivity which is a thermophysical property वो सामने आती है। तो लॉ मिलता है हम लोग को Q is equal to, Q is equal to मिलता है minus K A D T by D X, ये लॉ मिलता है। तो बेसिकली यहाँ बात होती है कि एरिया के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और टेम्परेचर ग्रेडियंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ऐसा मिलता है। अब ये लॉ जो बेसिकली दिया गया था this is for a plane wall, एक प्लेन वॉल के लिए दिया गया था, ठीक है। और यहाँ पर बहुत सी चीजें एज्यूम भी की गई थी, सारे एजम्पशंस मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। तो जैसे कि एक प्लेन वॉल ले लिया मैंने, अब यहाँ पर माना गया कि जो इसकी कंडक्टिविटी है, जो इसकी कंडक्टिविटी है वो कांस्टेंट है, यानी कि K is constant है माना गया, ठीक है। K जो है K is constant ऐसा माना गया, ठीक है। जो A की वैल्यू है, A that is the area perpendicular to the direction of heat flow is also constant, ये माना गया, ठीक है, इज कांस्टेंट ये माना गया, ओके। इसके साथ साथ माना गया कि there is no heat generation. अब इसका क्या मतलब होता है हीट जनरेशन, मतलब बॉडी के अंदर कुछ भी गर्मी, कुछ भी हीट पैदा नहीं हो रही है। अब ऐसा कैसे हो सकता है भाई, जैसे कि कोई भी ऐसा आप सेटअप एज्यूम करो जिसके अंदर कुछ, अ, इलेक्ट्रिकल कॉइल्स या कोई हीट सोर्स लगा हुआ है, या कि इसमें कुछ ऐसा इसका कंपोजिशन है जो कि एक्सोथर्मिक रिएक्शन दे रहा है जिसके कारण हीट रिलीज कर रहा है ये, तो इसमें कोई भी हीट पैदा नहीं हो रही है, इसमें जो भी हीट है वो बाहर से आ रही है, इसके अंदर कुछ भी हीट पैदा नहीं हो रही, इसको कहीं से किसी भी सोर्स ऑफ हीट से हीट मिल रही है, वो कुछ भी सोर्स हो सकता है। तो इसको पर्टिकुलर रेट से कहीं से इसको हीट मिल रही है, इसके अंदर कुछ भी हीट जो है वो पैदा नहीं हो रही है। तो हीट जनरेशन जो है इसके अंदर, heat generation, heat generation is equal to zero, ये माना गया। इसके बाद माना गया कि स्टडी स्टेट में है ये, steady state, steady state, okay, steady state condition follow हो रही है। स्टडी स्टेट कंडीशन मतलब जो एनर्जी बैलेंस हम लोग लगाते हैं, यानी कि जैसे कि इसको मैं एज अ कंट्रोल वॉल्यूम मानूं, इसको अगर मैं कंट्रोल वॉल्यूम मानता हूं, इस पूरे के पूरे वॉल को कंट्रोल वॉल्यूम सीवी माना, तो जितनी हीट आ रही है उतनी ही हीट जाएगी भी। Q in is equal to Q out. अब हम लोग रेट की बात करते हैं तो जिस रेट से हीट आ रही है उसी रेट से हीट जाएगी भी, ठीक है, यानी कि बीच में कुछ भी यहाँ स्टोर नहीं होगा। तो हम लोग लिखते हैं एनर्जी बैलेंस, एनर्जी बैलेंस से इसको लिखते हैं कि जितनी हीट आई है क्यू इन या जिस रेट से हीट आ रही है that, that is in watts mine is equal to, is equal to हो जाएगा Q out, the rate of heat transfer, okay, of leaving. जिस रेट से लीव कर रहा है, जिस रेट से इंटर कर रहा है, दोनों बराबर है। जो एक्यूमुलेशन है इसमें that is storing, Q store, जिस रेट से हीट एक्यूमुलेट हो सकता था वो क्या है, जीरो। तो किसी भी तरह से हीट इसमें स्टोर नहीं हो रही है, ठीक है। Q store is equal to zero. अब मैं बता चुका हूं क्यू जो है हम लोग लिखेंगे अब कभी भी तो रेट की बात करेंगे, जूल्स में हम लोग बात नहीं करेंगे। कभी जब नीड पड़ेगी तो बिल्कुल करेंगे, लेकिन बाय डिफॉल्ट आपको समझना है कि जब भी मैं क्यू लिखूं बच्चों, इसका मतलब होगा रेट ऑफ हीट ट्रांसफर। तो जिस रेट से हीट आ रही है उसी हीट से हीट जा, चला भी जा रही है, इसमें कुछ भी स्टोर नहीं हो रहा है, ऐसा इसने एज्यूम किया। तो heat is just passing through, इस तरह से पास हो जा रही है इसमें, ठीक है, ये इसने एज्यूम किया। क्लियर है? तो ये जो मेजर इसके एजम्पशंस थे कि ये चीजें हैं इसमें, ए कांस्टेंट है, के कांस्टेंट है, टेम्परेचर ग्रेडियंट जो है वो कांस्टेंट है। साथ साथ उसमें ये भी एज्यूम किया कि जो dt by dx है, dt by dx जो है that is also constant, that is also constant. dt by dx क्या है? स्लोप है। स्लोप है किसका? टेम्परेचर प्रोफाइल का, या फिर टेम्परेचर ग्रेडियंट है ऐसा कहेंगे। तो बोलेंगे सर स्लोप तो आपने पहले बताया नहीं। तो देखो बच्चों, हमारे पास आगे जाने पर यानी कि एक्स डायरेक्शन में आगे जाने पर टेम्परेचर चेंज देखने को मिल रहा है, ठीक है, दिस इज टी। ओके, जैसे कि वॉल है आपके पास, दिस इज योर वॉल, तो यहाँ पर टेम्परेचर क्या है, टी वन है, और यहाँ से यहाँ पर टेम्परेचर टी टू, यानी कि टी टू और टी वन और टी टू के बीच में टेम्परेचर जो है सारी जगह वेरी कर रहे हैं, ठीक है, सारे के सारी जगह जो टेम्परेचर्स हैं वो वेरी कर रहे हैं। तो यहां से यहां जाने पर डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पे डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स होंगे, इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स होंगे, ठीक है। अब मन में ये आ सकता है कि सर जब डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर्स होंगे तो हीट तो ऐसा सब तरफ फ्लो होगी, तो टेम्परेचर तो सब तरफ अलग-अलग होगा। तो इसने क्या माना है, इसने माना है कि वन डायमेंशनल हीट कंडक्शन हो रहा है, वन डायमेंशनल हीट कंडक्शन हो रहा है, है ना, क्योंकि हीट तो भाई अगर किसी चीज को देंगे तो वो हीट तो सब तरफ फैलेगी, बट इसमें ऐसा नहीं हो रहा है, हीट जो है सब तरफ से थ्री डी में मूव नहीं कर रही, वो वन डायमेंशन सिर्फ एक ही दिशा में मूव कर रही है। And how is it possible? ऐसा तब पॉसिबल हो सकता है अगर इस, इस लोकेशन पे वॉल का जो ये वाला प्लेन है, जैसे कि देखें आप, जैसे कि आप ये वॉल देखते हैं, हम लोग थ्री डी में ड्रॉ करते हैं तो समझ आएगा अच्छे से। जैसे कि आप ये वॉल देखते हो, है ना, ये वॉल देखते हो, तो इसमें आप देख सकते हो कि नंबर ऑफ पैरेलल प्लेन्स में ऐसा मान सकता हूं इस तरह से, ये जो वॉल है इसमें मैं नंबर ऑफ पैरेलल प्लेन इस तरह से मान सकता हूं, लाइक दिस। एक ये प्लेन जैसे कि हो गया, इसका टेम्परेचर क्या है, टी वन है, ठीक है, और इस वाले प्लेन का टेम्परेचर क्या है, इसका टेम्परेचर टी टू है इस वाले प्लेन का, ठीक है, इधर से आप देख सकते हो। तो इस पूरे प्लेन का टेम्परेचर अगर टी वन है, इस पूरे प्लेन का अगर टेम्परेचर टी वन है, जैसे कि ये पूरा प्लेन है, इसका टेम्परेचर अगर टी वन है, तो इस वाले पॉइंट से इस, इस प्लेन में इस वाले पॉइंट से इस प्लेन के दूसरे पॉइंट पे हीट जा सकेगी क्या? जा सकेगी क्या? नहीं जा सकेगी। क्यों नहीं जा सकेगी? क्योंकि ये पूरा प्लेन एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर है। सो यहाँ से यहाँ हीट फ्लो हो ही नहीं सकती क्योंकि इस पॉइंट का टेम्परेचर भी वही है जो कि इस पॉइंट का है, इसका भी T1 है तो इसका भी T1 है। So this plane, this plane has uniform temperature. तो ऐसे प्लेन को जिसका टेम्परेचर क्या हो सेम, उसको बोलते हैं आइसोथर्मल प्लेन। तो मैं क्या किया हूँ, जो मेरे पास प्लेन वॉल है, जो मेरे पास प्लेन वॉल है, उस प्लेन वॉल को मैं नंबर ऑफ पैरेलल प्लेन से सर मिलकर के बना हुआ माना हूँ। ऐसे नंबर ऑफ प्लेन्स में इसको डिवाइड कर दिया पैरेलल इसको इस तरह से infinite number of plane draw किए जा सकते हैं। और मैं बोल रहा हूँ हर एक प्लेन का अपना एक टेम्परेचर है। So all planes are isothermal planes, all planes are isothermal plane, यानी कि सभी प्लेन में आप देखोगे कि हर एक प्लेन का अपना एक पर्टिकुलर टेम्परेचर है। तो टेम्परेचर जो है वो सिर्फ एक प्लेन से दूसरे प्लेन में जाने पे, यानी कि जब आप एक्स डायरेक्शन में बच्चों आगे बढ़ोगे तभी सिर्फ आपको टेम्परेचर में चेंज देखने को मिलेगा। जैसे आप बोलते हो कि मैं तो सर इधर भी जाऊँगा, है ना, जैसे इधर जाते हो ये हो गया, ऐसे भी जा सकते हो थ्री डी में, और ये है आपका X direction, this is your X direction. तो बच्चों जब आप वाई डायरेक्शन में जा रहे हो तब आप देख रहे हो आप कहाँ हो, आपका ये जो प्लेन है बेटा ये वाई जेड प्लेन कहलाएगा, ये हर एक प्लेन क्या कहलाएगा वाई जेड, ये तो हो गया आपका एक्स डायरेक्शन। तो हर एक प्लेन बच्चों क्या कहलाएगा वाई जेड प्लेन। तो किसी भी प्लेन में आप जाओ तो आपको टेम्परेचर देख-, चेंज देखने को नहीं मिल रहा है, है ना। जैसे कि इस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या लिखता हूं मैं वाई वन जेड वन, इसका क्या लिखता हूं वाई टू जेड टू। तो इस पॉइंट से इस पॉइंट में चले जाओ, कोई फर्क नहीं, क्योंकि वाई और जेड डायरेक्शन में सब जगह टेम्परेचर सेम है। Temperature is changing only along x direction. So as entire plane is at a uniform temperature, तो इस प्लेन में भी अक्रॉस द प्लेन कोई भी हीट ट्रांसफर नहीं होगा। ओके, तो इस प्लेन के अंतर्गत कहीं भी हीट ट्रांसफर नहीं होगा। हाँ, इस प्लेन से दूसरे प्लेन में हीट ट्रांसफर जरूर होगा, क्योंकि इस प्लेन के बाद वाला जो प्लेन होगा उसका टेम्परेचर कुछ अलग होगा, इसके बाद वाले का टेम्परेचर कुछ अलग होगा। So this is an isothermal plane, isothermal plane. तो हम मानेंगे कि सारे के सारे प्लेन्स जो हैं वो आइसोथर्मल प्लेन है, सभी का टेम्परेचर तो अलग है, लेकिन एक प्लेन में टेम्परेचर पूरी तरह से हर जगह क्या है सेम है। तो जैसे ये प्लेन बोले तो इस प्लेन में टेम्परेचर जो है वो वाई और जेड डायरेक्शन में चेंज नहीं होगा। जब इस प्लेन को छोड़ करके दूसरे प्लेन जाओगे तभी आपको टेम्परेचर चेंज देखने को मिलेगा। So the temperature is changing only along X direction, there is no change in temperature along Y direction और जेड डायरेक्शन। तो हीट कहाँ जाएगी अब, जिस डायरेक्शन में टेम्परेचर चेंज मिलेगा, तो एक्स डायरेक्शन में जाने पर टेम्परेचर घट रहा है, एक्स में जाने पर टेम्परेचर घट रहा है। So low high temperature to low temperature heat flow होगी। अब आई बात समझ में? सो हीट कंडक्शन कैसा हो जाएगा, वन डायमेंशनल, क्योंकि हम यहाँ एज्यूम कर लिए कि all planes are, all planes are isothermal, ऐसा हम लोग एज्यूम कर लिए। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग इसके टेम्परेचर प्रोफाइल की, है ना, बात करते हैं टेम्परेचर प्रोफाइल की। तो टेम्परेचर प्रोफाइल की बात करें अगर, तो भाई सीधी सी बात है, जो dt by dx है उसको कांस्टेंट माना गया है, dt by dx को कांस्टेंट माना गया है, है ना। This is temperature, this is x direction. तो अगर मैं इनके बीच ग्राफ प्लॉट करूं, this is T1, this is T2, तो ऐसा कौन सा कर्व है जिसके लिए स्लोप कांस्टेंट होता है? That is nothing but a straight line. तो इसका मतलब ये है कि जो टेम्परेचर प्रोफाइल है that should be a straight line. तो जो वेरिएशन ऑफ टेम्परेचर है from one isothermal plane to another isothermal plane is linear. Okay, तो इसका क्या मतलब है del T by del X constant होने का? The temperature varies linearly, temperature varies linearly, linearly, okay, along x direction only, along x direction, ठीक है, ओनली x डायरेक्शन में टेम्परेचर जो है वो चेंज हो रहा है। तो एक आइसोथर्मल प्लेन, आई होप आपको आइसोथर्मल प्लेन समझ आ गया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन डाल देना, ठीक है। आइसोथर्मल प्लेन मतलब जैसे कि आप एक किताब एज्यूम करो, किताब में नंबर ऑफ लीव्स होते हैं, बहुत सारे पन्ने होते हैं, तो हर एक पन्ने का अपना एक टेम्परेचर है। तो एक पन्ने से दूसरे टेम्परेचर में बस हीट जा पाएगी, एक पन्ने में उस पन्ने के एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में हीट नहीं जा पाएगी, दैट्स इट, ठीक है। तो ये आप लोगों के पास पूरे एजम्पशंस रहे। तो जब ये सारे एजम्पशंस फॉलो हो रहे होते हैं तो हम लोग देखते हैं कि ये आप लोगों का रेट ऑफ हीट ट्रांसफर होता है अकॉर्डिंग टू फोरियर्स लॉ, ठीक है, अकॉर्डिंग टू फोरियर्स लॉ। नाउ ये जो लॉ है, this law, this law is not that practical, थोड़ा सा प्रैक्टिकल नहीं है, बहुत सी चीजें इसने लिमिट कर दी हैं, ठीक है। और हमको थोड़ा सा जनरल फॉर्म चाहिए, तो हम देखते हैं जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशंस, ठीक है। तो जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशंस में बात की जाएगी जैसे कि कंडक्टिविटी कांस्टेंट नहीं है, दूसरा यहाँ पर हीट जनरेशन को जीरो मान लिया तो मान लेंगे कि हीट जनरेशन है, यहाँ बोल दिया कि स्टडी स्टेट है तो हम वहाँ मानेंगे भैया अनस्टडी स्टेट है, यानी कि चीजें जो है हीट जो है वो एक्यूमुलेट हो रहा है, इस तरह से हम वहां पर मानेंगे। और उस चीजों को ध्यान में रखते हुए हम लोग एक इक्वेशन डिराइव करेंगे। डेरिवेशन मैं यहाँ पर नहीं करा रहा हूँ, that is part of full course only, ठीक है। तो वहां पर हम लोग देखेंगे कि क्या हमको इक्वेशन मिलता है और उस इक्वेशन का हम लोग यूज करके एक जनरल प्रॉब्लम को जहां पर हीट जनरेशन हो रही हो या जहां पर, अ, हमारे पास अनस्टडी स्टेट हो, जहां पर थ्री डायमेंशनल फ्लो हो रहा हो, तो ऐसे प्रॉब्लम्स को हम लोग उस इक्वेशन के हेल्प से डील कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशन। सो अब देखते हैं जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशन। तो इसमें हम लोग बात करेंगे तीन सिस्टम्स की, क्योंकि जनरली तीन स्टैंडर्ड हमारे पास बॉडीज होंगी, रेक्टेंगुलर, सिलेंड्रिकल एंड स्फेरिकल। तो इसके बेसिस पे rectangular coordinates, cylindrical coordinate and spherical coordinates में हम लोग इन इक्वेशंस को डिराइव करते हैं। नाउ ये इक्वेशंस जो हैं वो एक जनरल फॉर्म में होते हैं। यहाँ पर हम मानेंगे जैसे कि जब हम लोग रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट्स देखेंगे तो वहां हम लोग मानेंगे कि कंडक्टिविटी वेरी कर रही है, यानी कि एक्स, वाई और जेड डायरेक्शन में कंडक्टिविटीज अलग-अलग है मटेरियल की।
ठीक है, कंडक्टिविटी इज नॉट कांस्टेंट मानेंगे। उसके बाद हम मानेंगे कि भाई इसमें हीट जनरेशन हो रहा है, बट, बट यहाँ पर मानेंगे कि यूनिफॉर्म इंटरनल हीट जनरेशन हो रहा है, वो चीज मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। और अनस्टडी स्टेट है ये भी मानेंगे। तो चीजों को मैं एक्सप्लेन करता हूँ। जैसे कि मैं पूछूँ आपसे कि भाई बताइए अनस्टडी स्टेट क्या होता है, तो अभी मैंने आपको समझाया तो आप जवाब दे पाओगे कि सर जो हीट है वो स्टोर हो रही होगी, हीट जो है वो स्टोर हो रही होगी, है ना। तो हीट स्टोर हो रही होगी, तो जब हीट किसी भी चीज में स्टोर होने लग जाएगी तो गर्मी बढ़ने लग जाएगी, टेम्परेचर चेंज होने लग जाएगा, राइज होने लग जाएगा, ठीक है। So there will be change in temperature. तो आपकी जो हीट है यहाँ पर एक सर्टेन रेट से आ रही है, तो स्टोर भी एक सर्टेन रेट से हो रहा है। तो जैसे कि मैं बोलूं कि स्टोर हो रहा है 10 जूल्स पर सेकंड के रेट से, अगर हीट स्टोर हो रहा है तो एक सेकंड में 10 जूल, दूसरे सेकंड में 20 जूल हो जाएगा, तीसरे सेकंड में 30 जूल, 40 जूल, 50, 60, 70, 80, 90, 100, ऐसे करते करते जो बॉडी के अंदर हीट की मात्रा है वो बढ़ती जाएगी। तो ऐसा हर एक सेकंड गुजरने के साथ साथ उसमें कुछ और हीट आ चुकी होगी। यहाँ तक समझ आया? तो इससे क्या होगा, टाइम के साथ साथ हीट आती जा रही है, तो भाई जब एनर्जी यानी कि जो हीट है उसके अंदर बढ़ती जा रही है तो उसका टेम्परेचर भी फिर समय के साथ साथ राइज होगा। तो यहाँ से आपको मैं की नोट बताता हूँ कि जब हमारे पास अनस्टडी स्टेट होगा, अनस्टडी स्टेट होगा, अनस्टडी स्टेट में हमारा जो टेम्परेचर है वो टाइम के साथ अब वेरी करेगा, टाउ फॉर टाइम, ठीक है। टेम्परेचर टाइम के साथ वेरी करेगा क्योंकि एनर्जी स्टोर हो रही है, एक्यूमुलेशन ऑफ एनर्जी आपको देखने को मिल रहा है, तो टेम्परेचर टाइम के साथ वेरी करेगा। साथ ही साथ हमने वन डायमेंशनल बात की थी पहले, यानी कि सिर्फ ओनली एक्स का के अलाउंग टेम्परेचर चेंज देखने को मिल रहा था, बट जनरल में हम लोग मानेंगे कि थ्री डायमेंशनल हीट कंडक्शन हो रहा है, थ्री डी हीट कंडक्शन हो रहा है, थ्री डायमेंशनल हीट कंडक्शन हो रहा है। तो टेम्परेचर जो है पहले हमने देखा कि ओनली एक्स डायरेक्शन में चेंज हो रहा था, यानी कि दो आइसोथर्मल प्लेन्स के बीच हीट ट्रांसफर होता था, एक आइसोथर्मल प्लेन से दूसरा आइसोथर्मल प्लेन में, तो ओनली एक ही डायरेक्शन में हीट जा पाती थी। अब जो है टेम्परेचर तीनों डायरेक्शन में चेंज हो रहा होगा, ठीक है, आइसोथर्मल प्लेन जैसी बात ही अब नहीं रहेगी। तो, तो ये एक्स के साथ भी वेरी करेगा, वाई के साथ भी वेरी करेगा, जेड के साथ भी वेरी करेगा। तो कलेक्टिवली मैं इनको लिख सकता हूं अब एक साथ that temperature is function of X, Y, Z and tau, ठीक है। तो ये तो मैंने समझाने के लिए जस्ट बोला। तो यहाँ से इसको एक्स वाई जेड जो कि हमारे कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स का रिप्रेजेंटेशन है, तो यहाँ से एक्स वाई जेड क्या कहलाते हैं, इसको कहलाते हैं स्पेस। स्पेस कहते हैं, यानी कि एक, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट जाने पे टेम्परेचर चेंज हो रहा होगा, यानी कि स्पेस के अलोंग चेंज हो रहा होगा और टाइम के साथ चेंज हो रहा होगा। तो हम लोग जब जनरल हीट कंडक्शन Equations देखेंगे तो टेम्परेचर्स को मानेंगे as a function of space and time, ठीक है, ये मानेंगे। और उसके बाद हम ये भी मानेंगे कि इसमें हीट जनरेशन हो रही है, तो हीट जनरेशन होगी, हीट जनरेशन यानी कि Q gen is not equal to zero हम ये मानेंगे। बट यहाँ हम ये मानेंगे कि uniform heat, uniform internal heat generation है, एक एजम्पशन जैसा है ये भी, यूनिफॉर्म इंटरनल हीट जनरेशन। थोड़ा सिंप्लिसिटी के लिए, सब्जेक्ट को सिंप्लीफाई रखने के लिए हम ये मानेंगे कि हीट यूनिफॉर्मली जनरेट हो रही है। इसको समझाता हूं मैं, यूनिफॉर्म इंटरनल हीट जनरेशन है, ऐसा मैं कहूँगा। तो यूनिफॉर्म इंटरनल हीट जनरेशन का मतलब मैं आपको समझाता हूँ। जैसे कि ये सपोज कोई वॉल है तो इसमें हीट अब पैदा हो रही है, तो हीट यूनिफॉर्मली पैदा होने का क्या मतलब है, इस वॉल को बच्चों मैं number of, number of small volumes में ऐसा डिवाइड कर देता हूँ, जैसे कि इस तरह से मैंने डिवाइड कर दिया नंबर ऑफ स्मॉल वॉल्यूम से। तो हर एक स्मॉल वॉल्यूम से समान मात्रा में, सभी को मैंने इक्वल वॉल्यूम्स में डिवाइड किया है ना। यहाँ थोड़ा सा डायग्राम ड्रॉ करते समय कुछ बड़ा छोटा हो सकता है, बट मेरी जो फीलिंग है उसको समझना, मेरी फीलिंग यह है कि मैं इसको इक्वल साइजेस में डिवाइड कर रहा हूँ। तो सभी जो वॉल्यूम्स मैंने छोटे छोटे बनाए हैं सभी की वैल्यू सेम है। So from each and every volume, हर एक छोटे वॉल्यूम से, या कह सकते हो हर एक यूनिट वॉल्यूम से जो हीट जनरेट हो रही है उसकी मात्रा एक समान है। तो जैसे कि इसका टोटल वॉल्यूम अगर V है, टोटल वॉल्यूम क्या है इसका, इस बॉडी का अगर V है, तो इसके हर एक छोटे से छोटे वॉल्यूम से, हर एक यूनिट वॉल्यूम से समान मात्रा में हीट पैदा हुई है। और हीट कैसे पैदा हो रही होगी भाई, ऐसे तो हीट हम लोग क्रिएट नहीं कर सकते, energy can neither be created nor be destroyed. तो किसी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को बेसिकली दूसरी फॉर्म ऑफ एनर्जी में ही कन्वर्ट किया जा रहा होगा और हीट वहाँ पर आपको देखने को मिल रही होगी। यानी कि हम किसी एक फॉर्म ऑफ एनर्जी को हीट में कन्वर्ट कर रहे होंगे किसी भी पर्टिकुलर सेटअप के थ्रू। हो सकता है कि कोई एक्सोथर्मिक रिएक्शन हो रहा हो, हो सकता है अंदर कोई हीट सोर्स हो, इलेक्ट्रिकल हीट सोर्स या कुछ भी हो। तो हीट जो पैदा हो रही है इस सिस्टम के अंदर, इस वॉल के अंदर, वो यूनिफॉर्म है। So in a unit volume there is same heat. तो यहाँ जितनी हीट है वहाँ उतनी हीट यहाँ पर भी आई। सो इस केस में जब मैं यूनिफॉर्म इंटरनल हीट जनरेशन मानता हूँ तो हर एक यूनिट वॉल्यूम से सेम मात्रा में हीट जनरेट हो रही है। और यहाँ से मैं लिखता हूँ rate of internal heat generation, rate of internal heat generation, heat generation per unit volume, that is small qg, small qg। ठीक है, तो ये क्या है आपके पास, basically this is, this is Q gen divided by volume. भाई सभी जगह से एक समान मात्रा में हीट पैदा हो रही है, तो टोटल वॉल्यूम में सभी जगह हर एक छोटे वॉल्यूम से, हर एक छोटे वॉल्यूम से समान मात्रा में हीट पैदा हो रही है। तो ऐसे मान लो आपके पास सभी को अगर आप सारे वॉल्यूम्स को जोड़ दोगे, इसने जैसे सपोज 10 ने किया, सपोज इसमें मैंने मान लो सपोज मैंने 100 को 100 वॉल्यूम से उसको डिवाइड किया है, हर एक वॉल्यूम से 10 जूल्स की हीट पैदा हो रही है। ठीक है, 10 जूल्स की हीट पैदा हो रही है या 10 जूल्स पर सेकंड के रेट से हीट पैदा हो रही है, ऐसा हम बोलेंगे, रेट ऑफ हीट जनरेशन है। तो 10 जूल पर सेकंड के रेट से हीट यहाँ पर जनरेट हो रही है एक यूनिट वॉल्यूम से। टोटल मैंने 100 वॉल्यूम्स इसमें यूनिट वॉल्यूम्स देखे हैं, सपोज एक जस्ट बेसिक आइडिया दे रहा हूँ, ठीक है। तो उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो तो टोटल कितनी हीट जनरेट हुई मिल जाएगा, है ना। So this is the total heat generation divided by the volume basically. तो वही क्या है आपके पास, rate of internal heat generation है, that is rate of internal heat generation per unit volume. तो हम लोग rate of internal heat generation जब आगे क्वेश्चंस में बोलेंगे तो उसका मतलब जनरली ये होगा, This is watt per metre cube. तो एक यूनिट वॉल्यूम से कितनी हीट पैदा हो रही है, सभी में बराबर हीट पैदा हो रही है, और कितनी हीट पैदा, पैदा हो रही है, क्यूजी, स्मॉल क्यूजी। तो small QG is rate of uniform internal heat generation per unit volume. एक यूनिट वॉल्यूम से इतनी हीट पैदा हो रही है, सभी से बराबर है। तो यहाँ से आप डायरेक्टली क्यू जनरेशन को लिख पाओगे। क्यू जनरेशन को क्या लिख पाओगे, सीधा मल्टीप्लाई करके क्यूजी इंटू वॉल्यूम। तो सारे जो यूनिट वॉल्यूम्स हैं अगर वो स्मॉल क्यूजी रेट से हीट पैदा कर रहे हैं, ठीक है, तो टोटल वॉल्यूम वी में कितना हीट पैदा होगा, Q gen is equal to small QG into V, this is in watts, ठीक है, दिस इज इन वॉट्स, इतना हीट इसमें पैदा होगा। तो हीट इसमें यूनिफॉर्मली जनरेट हो रही है, ठीक है। अब जो हीट जनरेट हो रही है अगर वो बाहर ना डिसिपेट हो पाए तो फिर अगेन क्या होगा कि एक्यूमुलेशन होने लग जाएगा, ठीक है। अगर जो हीट जनरेट हो रही है अगर वो बाहर नहीं जा पाए पूरी तरह से, वो बॉडी में स्टोर हो रही होगी, तो फिर क्या हो रहा होगा, उसमें एक्यूमुलेशन होने के कारण फिर उसका टेम्परेचर जो है वो चेंज हो रहा होगा विथ रिस्पेक्ट टू टाइम। अगर वो जितनी हीट जनरेट हो रही है पूरी हीट अगर बाहर जा सकती है तो उस कंडीशन में कोई भी एक्यूमुलेशन नहीं होगा। This is the case when only heat generation is taking place. जैसे कि ओनली सिर्फ किसी बॉडी में हीट जनरेशन हो रहा है, ठीक है, ऐसा मैं समझाने के लिए जस्ट बता रहा हूं। अभी हीट जनरेशन जो है वो बाहर नहीं जा पा रहा है, बॉडी उसको रोक के रखी हुई है, एक्यूमुलेट करके रखी हुई है, तो इसका टेम्परेचर बढ़ता चला जाएगा। गर्मी पैदा हो रही है लेकिन बाहर नहीं जा पा रही, कुछ भी बाहर नहीं जा पा रहा है, Q transfer to is equal to zero, बाहर कुछ भी ट्रांसफर नहीं हो रहा है, जीरो है हीट ट्रांसफर बाहर की तरफ, तो उस कंडीशन में इसका टेम्परेचर बढ़ने लग जाएगा। तो again temperature is the function of time, यानी कि एक अनस्टडी स्टेट आपको देखने को मिलेगा। लेकिन जितना हीट जनरेट हुआ अगर उतना पूरा आप डिसिपेट कर देते हो, बाहर जितना जनरेट हुआ पूरा का पूरा आपने बाहर भी भेज दिया, आपने 10 वॉट के रेट से आपने हीट पैदा करी तो 10 वॉट आप बाहर भी भेजते हो तुरंत, तो, तो तुरंत आप लोग बाहर भेजते हो, तो उस कंडीशन में इसका टेम्परेचर इंक्रीज नहीं होगा, ये जिस टेम्परेचर पे था उसी टेम्परेचर पे रहेगा। So temperature will not change with respect to time, ठीक है। बट अगर ये हीट बाहर डिसिपेट नहीं है, थोड़ा बहुत भी इसका अगर आप हीट को रोकते हो, पूरी तरह से डिसिपेट नहीं करते हो, तो अनस्टडी स्टेट मिलेगा। तो सारी सिचुएशन अब एक साथ हो रही है, ओके, सारी सिचुएशन एक साथ हो रही है। तो हम लोग इन सारे सिचुएशन को कंसीडर करके हम लोग तीन कोऑर्डिनेट सिस्टम में जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशंस लिखते हैं, ठीक है। तो पहला होता है आपके पास रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट में, तो general heat conduction equation, general heat conduction equation, equation in rectangular coordinate, in rectangular coordinate, ठीक है। रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट में क्या लिखते हैं, सो रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट में जब बात करेंगे तो स्पेस को एक्स वाई जेड से प्रेजेंट करेंगे और टाइम तो टाउ ही रहेगा, ओके। सो टी यानी कि टेम्परेचर जो है function of X Y Z हो जाएगा, ठीक है, और टाइम हो जाएगा, ठीक है। मटेरियल को मैं मान लूंगा कि इसका कंडक्टिविटी कांस्टेंट नहीं है, के एक्स के वाई के जेड जो है वो कंडक्टिविटीज हैं in X Y Z direction, X Y Z direction, ठीक है। क्यूजी जो है, स्मॉल क्यूजी जो है, that is rate of heat generation per unit volume, है ना, rate of heat generation, okay, watt per metre cube में, ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग del by del x into k x into del T by del x, equation याद रखना है, plus del by del x into, sorry, del by del y, del by del y into k y into del T by del y plus del by del z into k z into del T by del z, okay, plus Q G is equal to, is equal to, okay, rho into C into del T by del tau, ये ठीक है। अब ये मैं इसके बारे में बात करता हूँ, व्हाट इज दिस, ठीक है। बेसिकली हमारे, हमारे पास जब अनस्टडी स्टेट होगी, यानी कि हीट क्या हो रही है, स्टोर हो रही है, है ना, हीट क्या है, स्टोर हो रही है, टेम्परेचर जो है वो चेंज हो रहा है, तो बॉडी के अंदर हीट जमा हो रही है ना, एनर्जी का फॉर्म है बेसिकली वो, तो एनर्जी जो है वो जमा हो रही है बॉडी के अंदर। So this will rise the internal energy, this will rise the internal energy of the body, ठीक है। तो ये जो है this is the rate of change of internal energy. तो हीट एक्यूमुलेट हो रही है, जनरेट हो रही है, और उसके कारण क्या देखने को मिल रहा है आप लोगों को, जो इंटरनल एनर्जी है उसमें टाइम के साथ चेंजेस देखने को मिल रहे हैं। So this is unsteady state. अगर आपको शॉर्ट टाइम पढ़ना है तो इन सारे स्टेटमेंट्स को आप अवॉइड करके सीधा फॉर्मूले को याद रखिएगा, बेनिफिशियल होगा, ठीक है, बेनिफिशियल। अगर कम टाइम में पढ़ना है तो ये आप लोग के लिए बेनिफिशियल होगा, डायरेक्टली इसको याद रखें और conditionally just like a mathematics इसको पढ़ें। फिजिकल सिग्निफिकेंस में जब इन्वॉल्व होंगे तो इट विल टेक टाइम, मजा भी आएगा, लेकिन it will be taking time, ठीक है। तो ये आपके पास कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में जो इक्वेशन है वो निकल करके आता है, रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट में ये इक्वेशन निकल करके आता है। नाउ यहाँ पर के एक्स के वाई के जेड जो है वो डायरेक्शन डिपेंडेंट है, डायरेक्शन पे डिपेंड कर रहा है, एक्स में अलग है, वाई में अलग है, जेड में अलग है, ठीक है। जब हमने सोम पढ़ा था तो मैंने आपको पढ़ाया था कि आइसोट्रॉपिक एक प्रॉपर्टी होती है मटेरियल की, यानी कि जो उसकी जब मटेरियल का बिहेवियर डायरेक्शन इंडिपेंडेंट हो जाता है, उसकी प्रॉपर्टी हर डायरेक्शन में जब सेम होती है तो उसको आइसोट्रॉपिक बोलते हैं। तो फॉर आइसोट्रॉपिक अगर मैं लिखता हूं, for isotropic material, for isotropic material अगर मैं लिखता हूं तो वहां पर के एक्स के वाई के जेड क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो सभी डायरेक्शन में कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, के रहेगी, डायरेक्शन में कंडक्टिविटी वेरी नहीं करेगी। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूं फिर उस कंडीशन में, तो यहाँ पर जो जनरल फॉर्म था उसमें मैं थोड़ा सा एक कंडीशन लगा दिया, के को क्या ले लिया, कांस्टेंट ले लिया, डायरेक्शन के साथ वेरी नहीं कर रहा। तो यहाँ मिलेगा del square T by del x square, del square T by del x square.
by del x square plus del square T by del y square plus del square T by del z square plus Q G by K is equal to one by alpha del T by del tau लिखते हैं। अब ये अल्फा कहाँ से आ गया? यहाँ से जब आप के कांस्टेंट करोगे ना, के कांस्टेंट करोगे, के बाहर आएगा और right hand side left hand side में के का डिवाइड कर देंगे तो इधर हो जाएगा रोसी बाई के, इधर क्यूजी बाई के हो जाएगा। नाउ के बाई रोसी जो होता है that is known as alpha, which is also known as thermal diffusivity. Thermal diffusivity, thermal diffusivity इसकी यूनिट, इसकी ऐसा यूनिट होती है, इसकी ऐसा यूनिट होती है हमारे सामने मीटर स्क्वायर पर सेकेंड, इसकी ऐसा यूनिट होती है। ठीक है, अब इसका मतलब क्या है? तो नाम है थर्मल डिफ्यूजिविटी। डिफ्यूज होने का मतलब होता है फैल जाना, ठीक है, फैल जाना। तो डिफ्यूजिविटी जितनी ज्यादा होगी उतनी ही ज्यादा हीट अच्छे से डिफ्यूज होगी। ठीक है, अब डिफ्यूज होने का क्या मतलब है एक बार मैं फिजिकली समझाता हूं। जैसे कि आपके पास कोई वॉल है, सपोज आप किसी तरह से इसमें किसी जगह से हीट दे रहे हो, जैसे कि इसको आप यहाँ से इस डायरेक्शन में हीट दे रहे हो, जैसे कि इस तरह से हीट दे रहे हो, तो यहाँ पर जो हीट आप दिए हो, यहाँ पर जो आप दिए हो, अगर इसकी डिफ्यूजिविटी अच्छी है तो ज-, जो हीट है वो बहुत जल्दी और अच्छे से पूरे के पूरे वॉल्यूम में डिफ्यूज हो जाएगी, यानी कि घुल जाएगी, यानी कि फैल जाएगी। तो इसको आप भी वैसा बोल सकते हो कि अल्फा जो है जितना ज्यादा होगा, ठीक है, थर्मल डिफ्यूजिविटी जितनी ज्यादा होगी, मटेरियल जो है, जो भी मटेरियल होगा, ठीक है, जो भी मटेरियल होगा वो उसमें हीट जो है उतनी अच्छे से डिफ्यूज होगी, उतने अच्छे से प्रोपोगेट होगी। ठीक है, तो अगर आप किसी जगह पे इसमें हीट देते हो क्यू, तो ये हीट बहुत जल्दी इस पूरे के पूरे सब्सटेंस में फैल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप आयरन करते हो, कपड़े को इस्त्री करते हो, तो आप देखना जैसे ही हम लोग बटन ऑन करते हैं बहुत जल्दी उसके नीचे की जो प्लेट है वो गर्म हो जाती है, जैसे ही बटन बंद करोगे थोड़े ही देर में वो ठंडी भी हो जाती है। सेम वैसी जब आप पानी के साथ करोगे तो पानी को गर्म होने में भी समय लगता है और ठंडी होने में भी समय लगता है। तो क्योंकि उसमें जो हीट है वो बहुत जल्दी डिफ्यूज नहीं होती है पानी में, ठीक है, तो उसको गर्म होने में भी समय लगता है और ठंडी होने में भी समय लगता है। तो हीट नि-, निकालने और हीट डालने दोनों में समय ज्यादा लगेगा। यहां पर मैं समय की बात कर रहा हूं, इसका मतलब यह है कि थर्मल डिफ्यूजिविटी जो है रिस्पॉन्स है हीट के रिस्पेक्ट में, उसकी बात करता है। इसको मैं समझाता हूं। अगर किसी चीज की थर्मल डिफ्यूजिविटी ज्यादा है तो वो जल्दी गर्म, उसको गर्म करने में कम समय लगेगा और ठंडे करने, करने में भी कम समय लगेगा, यानी कि हीट ट्रांसफर उसमें जल्दी होगा। अगर अल्फा उसका कम है तो उसमें हीट ट्रांसफर लेट से होगा, ठीक है, वो बॉडी देर से गर्म होगी, देर से ठंडी भी होगी अगर उसका अल्फा कम है। तो टाइम बेस्ड रिस्पॉन्स की बात करता है थर्मल डिफ्यूजिविटी। किसकी बात करता है? टाइम बेस्ड रिस्पॉन्स की बात करता है। तो that is why दैट इज वाई जब हम लोग टाइम बेस्ड एनालिसिस यानी कि अनस्टडी स्टेट की बात करेंगे, जहां पर टेम्परेचर्स टाइम के साथ वेरी करते हैं, उस समय अनस्टडी स्टेट कंडक्शन के केसेस में अनस्टडी, अ, जितने भी प्रॉब्लम होंगे उसके केसेस में हमारे पास ये बहुत यूजफुल फिनोमिना होगा, ठीक है। तो अल्फा जो है that is K by rho C, K जो है दैट इज थर्मल कंडक्टिविटी, के क्या है थर्मल कंडक्टिविटी है, या सिंपली कंडक्टिविटी बोल सकते हैं, है ना, थर्मल कंडक्टिविटी। और रो सी जो है जिसको बोलते हैं थर्मल स्टोरेज कैपेसिटी, थर्मल या हीट स्टोरेज कैपेसिटी, थर्मल और हीट स्टोरेज कैपेसिटी, ठीक है। सो, इसका ये रेशियो होता है के बाई रो सी का, और जितना ज्यादा अल्फा होगा हीट उतने अच्छे से डिफ्यूज होगी, क्योंकि ईज विथ डिफ्यूजन की बात करता है, डिफ्यूज का मतलब होता है घुल जाना, क्लियर है। तो जितना ज्यादा अल्फा होगा हीट उतने अच्छे से फैलेगी सिस्टम में, उतनी जल्दी फैलेगी। अल्फा जितना कम होगा हीट को इस मटेरियल में फैलने में समय कम, समय ज्यादा लगेगा, अल्फा जितना कम होगा, ठीक है। सो वन बाई अल्फा यहाँ पर आपके पास हो गया, इसकी यूनिट मैंने बता दी metre square per second. So this is the, this is the equation where we have consider isotropic material. अब इस आइसोट्रॉपिक मटेरियल की जब हम लोग लिखते हैं जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशन को, तो बच्चों ये जो इक्वेशन है इसको बोलते हैं Biot Fourier equation, Biot Fourier या फोरियर बायोट भी बोलते हैं, ठीक है, इक्वेशन, ठीक है, ये बोलते हैं बायोट फोरियर इक्वेशन। तो यहाँ एक स्पेशल हम लोगों ने कंडीशन लगा दी कि मटेरियल आइसोट्रॉपिक है, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम लोग सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में। So general heat conduction equation जब सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स देखेंगे बाकी सारी चीज सेम रहेगी, जस्ट सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट में के को कांस्टेंट माना जाता है for simplicity, okay. So general heat conduction equation, general heat conduction equation, conduction equation in cylindrical, cylindrical coordinates, ठीक है, in cylindrical coordinates. Cylindrical coordinates में हम लोग लिखते हैं इसको del T by del R, one del square T by del R square, one by R del T by del R, okay, plus, plus del one by R square del square T by del phi square plus del square T by del Z square plus Q G by K is equal to one by alpha del T by del tau, ये लिखते हैं हम लोग, ठीक है। So del square T by del R square plus one by R del T by del R plus one by R one by R square del square T by del phi square plus del square T by del Z square plus Q G by K is equal to one by alpha del T by del tau, ये लिखते हैं ना। सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स आपको आइडिया होगा मैथमेटिक्स में, सिलेंड्रिकल कोऑर्डिनेट्स में जो हम लोग स्पेस को डिस्क्राइब करते हैं वो as a radial direction, as a circumferential direction and an axial direction. तो आर, फाई और जेड, रेडियल, सर्कमफेरेंशियल और एक्सियल, इन तीन डायरेक्शन से मिलकर के थ्री डायमेंशनल स्पेस डिस्क्राइब होता है इन cylindrical coordinates, तो आप देख सकते हैं आपको आर फाई और जेड के टर्म्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो this is the general heat conduction equation in the cylindrical coordinates, ठीक है। बाकी सारी चीजें सेम है, बस यहाँ पर के को क्या लिया गया है, के को कांस्टेंट लिया गया है, यानी कि मटेरियल को आइसोट्रोपिक मान करके पूरा का पूरा जो सोल्यूशन है वो दिया गया, ठीक है। इसके बाद देखते हैं general heat conduction equation, general heat conduction equation, conduction equation, okay, in spherical coordinates, ठीक है, ओके। तो यहाँ से मिलता है आप लोगों को one by R square del by del R R square del T by del R plus one by R square sine square theta del square T by del phi square plus one by R square sine theta del by del theta sine theta sine theta del T by del theta plus Q G by K is equal to one by alpha del T by del tau. ये आप लोगों के पास जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशन होता है इन द स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स, ठीक है। ये जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशन था स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में। यहाँ मैं बताना चाहूँगा अगेन कि जो स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स होते हैं वहाँ स्पेस को डिस्क्राइब किया जाता है as R, phi and theta. तो एक होता है रेडियल डायरेक्शन और दो होते हैं सर्कमफेरेंशियल डायरेक्शंस, फाई एंड थीटा। इसके बेस पे पूरा जो जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशन है उसको हम लोग डिस्क्राइब किए हैं। टी एज अ फंक्शन अगर मैं लिखूँगा यहाँ पर तो T as function of R, phi, theta and tau होगा, स्पेस और टाइम का फंक्शन होगा। सेम अगर यहाँ लिखना चाहूँ टेम्परेचर को तो ये होगा as a function of R, phi, Z and tau, इस तरह से स्पेस एंड टाइम का फंक्शन। तो ये हुआ आपका जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशन। आज के लेक्चर में इतना ही। आगे के लेक्चर में बच्चों हम लोग देखेंगे कि जनरल हीट कंडक्शन इक्वेशंस में और क्या-क्या हम लोग देख सकते हैं। वन डायमेंशनल फॉर्म में लिखना होगा तो कैसे लिखना होगा, Poisson's equation, Laplace, Fourier equation, ये सब देखेंगे। फिर जो one dimensional steady state heat conduction है उसके लिए क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है वो नेक्स्ट लेक्चर का पार्ट होगा। Okay, love you all, thank you very much.